जवाब दीजिए फर्स्ट क्वेश्चन का। अगर पहले में बी सही है तो आप कमेंट में वन बी लिखेंगे, ए सही है तो वन ए, और डी सही है तो वन डी, सी सही है तो वन सी। ये तरीका है कमेंट करने का सभी क्वेश्चन के लिए। बढ़िया, आगे बढ़े। सबसे छोटी प्राकृतिक संख्या बताओ सभी कमेंट में। सबसे छोटी प्राकृतिक संख्या नेचुरल नंबर कमेंट करिए फटाफट। जीरो है, वन, दस या नाइन्टी नाइन। सबसे पहले हम यहाँ पर बात करते हैं कि अभी तक विंटर बैच में उन्नीस क्लास में क्या-क्या पढ़ा है। बहुत जरूरी है जानना, जो पढ़ा है, जितना पढ़ना है सब आपको पता होना चाहिए, मालूम होना चाहिए। जोड़ घटाना गुणा भाग अभी तक पढ़ा है सबसे पहले। फिर आपने पढ़े हैं गुणनखंड, जिनके सवाल आज हम पूछेंगे। गुणनखंड गुणज के बाद आपने एलसीएम एचसीएफ पढ़ा है। एलसीएम एचसीएफ के बाद हमने आपको भिन्न पढ़ाया है। हम्म, कन्वर्जन पढ़ाया है कि नहीं इसको आप बताओगे, मुझे याद नहीं है। जैसे रुपया को पैसा में बदलना, किलोमीटर को मीटर में बदलना, सेंटीमीटर को डेकामीटर, हेक्टामीटर, ये पढ़ाया हूं कि नहीं बताना, ये भी इसी का हिस्सा था बीच में, ठीक है। इसके बाद साथियों आपको चर व अचर पद पढ़ाना चाहिए, यानी वेरिएबल व कांस्टेंट, ठीक है। और फिर उसके बाद आगे बढ़ते चलेंगे इसी तरीके से। इतना चीजें अभी तक हो चुकी हैं लगभग, इसमें जो नहीं हुआ होगा, अगर किसी बैच में मिस्टेक है, आगे का पीछे है, इधर का उधर, तो बता दीजिएगा। चलें क्वेश्चन नंबर तीसरा, ये बताइए। हाँ, इसका सही जवाब है सबसे छोटी प्राकृतिक संख्या है वन, जीरो नहीं है। जो लोग जीरो बता रहे हैं उनका गलत है, जीरो नेचुरल नंबर में नहीं आती है। ऐसी संख्याएं जिनको हम गिन सकते हैं, महसूस कर सकते हैं, मतलब मीन्स काउंटिंग नंबर ही नेचुरल नंबर होती है। तो जो शून्य बताया उनका गलत है, अधिकतर लोग गलत किए हैं। जिनको लग रहा है मुझे आता है ना, तसल्ली रखो, अभी ये वहम भी दूर हो जाएगा। संख्या बारह का सबसे छोटा गुणज बताओ। संख्या ट्वेल्व का सबसे छोटा गुणज बताओ। दो, बारह, एक सौ बीस या अनंत? थ्री नंबर में जवाब दीजिए। कन्हैया जी बहुत अच्छा, वेरी गुड। ममता रानी, भूपेश, अंजना शर्मा, अंजलि राव, जूही आरू, सुनील, अभय, ए के स्टडी, श्वेता त्रिपाठी, विशाल, प्रतिमा, आलोक, वर्षा, सभी का कमेंट आ रहा है, मुझे तक दिख रहा है। सेशन को लाइक करिए फटाफट, अपनी अटेंडेंस लगाएं। तीन में सही जवाब होगा बारह का सबसे छोटा गुणज यानी मल्टीपल होता है साथी मेरे बी वाला। मींस किसी भी संख्या का सबसे छोटा गुणज यानी मल्टीपल वो संख्या खुद होती है, ठीक है। सबसे छोटा गुणज की बात हो रही चच्चा, गुणनखंड की नहीं, फैक्टर की बात मैं नहीं कर रहा हूं। तो दो बताने वाले का फिर गलत है। देखो बहम दूर हो रहा है ना कि तुम्हें मैथ आती है बेसिक। हम्म, नोट कर लो क्वेश्चन। अधिकतर लोगों ने इसमें भी दो बताया था और उसमें वाले में भी जीरो बताया था। यही है बेसिक ganit. डिग्री कितनी भी लेके रख लो जनाब, डिग्रियां शोर नहीं मचाती हैं, आपको नॉलेज होना चाहिए। क्वेश्चन नंबर तीसरा, आइए जवाब दीजिए। मैं बिल्कुल बेसिक बेसिक से ही बात कर रहा हूं। हम्म हम्म संख्या अड़तालीस के कुल कितने गुणनखंड होंगे? मतलब इसके कुल कितने फैक्टर होंगे अड़तालीस के, बताओ। दो, सात, पांच, नौ या नॉन ऑफ these. Three number में बताइए भैया, फोर नंबर है का ही? हाँ थ्री नंबर नहीं है, फोर नंबर है क्वेश्चन। गुणनखंड को इंग्लिश में फैक्टर बोलते हैं। बताइए टोटल नंबर ऑफ फैक्टर 48 का। पापा की परी ये कह रही बाय सर जी, ये पापा की परी अभी तक बातचीत कर रही थी, चैटिंग वैटिंग कर रही थी, अब क्लास चलने लगी तो इनका काम खत्म। जाओ फिर निकलो भागो। 48 के कुल कितने फैक्टर होंगे इसके लिए मैंने आपको बताया था। इसके आप सबसे पहले क्या करेंगे, गुणनखंड करेंगे, बताया था। हम्म, दो से इनको भाग करोगे तो 24 आएगा, फिर दो से करोगे तो 12 आएगा, फिर दो से करोगे तो 6 आएगा, फिर दो से करोगे तो कितना आएगा साथी मेरे, तीन आएगा। दो दूना चार दूना आठ दूना सोलह और फिर तीन अड़तालीस। इनको अगर घात के रूप में लिखोगे तो दो का घात चार बनेगा, तीन का घात एक बनेगा। घातों में एक जोड़ते हैं तो पांच हो जाएगा, इसमें जोड़ेंगे दो, मतलब इसके कुल दस फैक्टर होंगे। कितने होंगे? दस फैक्टर होंगे। ये ट्रिक है, बताया था मैं आपको, सिखाया था। किसी संख्या के कुल कितने फैक्टर होते हैं इसकी ट्रिक मैं बता चुका हूं। दस फैक्टर कैसे होंगे, क्यों होंगे, आओ तुम्हें दिखाता हूं। देखो ऐसे हवा में बात नहीं हो रही है। दस फैक्टर होंगे, देखो पूरे दावे के साथ मैं कह रहा हूं और दिखा के भी रहूंगा। चलो भगवान ने अगर साथ दिया तो। फोर्टी एट, दस फैक्टर कैसे होंगे देखिए। नंबर एक दो होगा, ऐसी संख्या जिससे भाग करने पर इसमें जीरो शेषफल आए, ठीक है। तीन भी होगा, चार भी होगा, क्योंकि सोलह तीन अड़तालीस होता है, बारह चौक अड़तालीस होता है। पांच तो ऐसे होएगा, होएगा क्या यार? देखो तीन दो पाँच, ए भाई एक ठिकाना छूट रहा है यार, आठ भी तो होगा, आठ तो लिखा हूं। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, एक कौन छूट रहा है कोई बताओ? सात भी होगा क्या? नहीं, सात नहीं होगा, कोई एक छूट रहा है, जरा दिमाग लगाओ कौन सा। मेरा ट्रिक गलत नहीं हो सकता है। एक कोई छूट रहा है, एनीवन कोई बताएगा? अच्छा वन भी तो होगा, हाँ वन वन वन। किसी संख्या का जो फैक्टर है वन सबका होता है, ये बिन बुलाए मेहमान की तरह होता है, सबकी बारात में नाचने जाता है ये, इसकी कोई इज्जत नहीं होती है। वैसे भी तुम्हें पहले भी बताया हूं कि अगर किसी को हद से ज्यादा भाव दोगे तो तुम्हें वो रद्दी के भाव समझने लगेगा। हम्म, इसलिए वक्त किसी को उतना ही दो जितना उसे जरूरत हो। जरूरत से ज्यादा देने लगोगे तो ना तुम्हारी कदर होगी ना तुम्हारे वक्त की। तो वही हाल है इसकी वन की, इसकी बेचारे की कोई इज्जत नहीं होती, कोई इसे याद नहीं रखता, भूल जाता ही। इसलिए मैं भी भूल गया था। सात नहीं होगा, देखिए बहुत से बच्चे कंफ्यूज हैं, वो सात बता रहे हैं। फोर्टी एट सात से डिवाइड नहीं है, देखो शेषफल आ जाता है, सात नहीं होगा। तो ये हो गए इसके दस फैक्टर, और ये मैंने लगाया था ट्रिक, इसका सही आंसर था दस, इसमें नॉन ऑफ these.
समझ गए? तो क्वेश्चन नंबर फाइव पे बढ़ो। क्वेश्चन नंबर फाइव आप बताइए, बताइए जनाब, इनमें जो है पहला तीन बटा सात, पाँच बटा छः, रुका रहा बताओ तो का पूछे वाला ही, एक बटा चार, ए और डी। हाँ, इनमें ये बताओ कौन उचित भिन्न है, प्रॉपर फ्रैक्शन कौन सा है फाइव में, बताइए, उचित भिन्न या प्रॉपर फ्रैक्शन, जवाब दीजिए। बढ़िया है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट भाई, चलो जल्दी फटाफट, कोई दिक्कत है तो बताओ मुझे। इतना दिन बाद आई हो तो भाई डांस करो, बढ़िया है। नेहा सिंह गुड, बहुत अच्छा। ये प्रैक्टिस सेट है, बहुत अच्छी बात है, वेरी गुड। प्रॉपर फ्रैक्शन वो होता है उचित भिन्न जिसका हर बड़ा होता है, अंश छोटा होता है, मतलब नीचे का नंबर बड़ा ऊपर का छोटा। तो ये ए वाला भी है, ये तो नहीं है, ये भी है, तो ए वाला ये वाला सही होगा, ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, कौन सा होगा? डी, डी वाला होगा भैया, डी वाला। छठा नंबर में आगे बढ़े, बहुत जगह से क्वेश्चन पूछने हैं कुल से मिला करके। चल भैया ये लो, छह नंबर में देखो नजरे गड़ा के भैया, तुरंत आंसर निकाल लो, जैसे मैं लिखूं पटाख बता दो। सिक्स में जवाब दीजिए, बहुत जल्दी जल्दी करें, बहुत जगह से क्वेश्चन पूछना है, कुल से पूछना है, पूरा मैथ से पूछना है, बेसिक जिनको ना आता है उनको मैं बताऊंगा, सब्र रखेंगे, तसल्ली रखेंगे, थोड़ा सा करेंगे इंतजार। हम्म एक चीज और जानिए, चेंज हो गया है वक्त के साथ साथ। कहते हैं कि सब्र का फल मीठा होता है, बहुत पहले का बात है ये, अब नहीं। पहले सब्र का फल मीठा होता था, अब सब्र करोगे ज्यादा तो फल किसी और का हो जाता है, क्योंकि कंपटीशन बढ़ गया है। इसलिए सब्र करना छोड़ दो, मेहनत करो और छीन लो। ठीक है, इसमें सही जवाब है ई वाला, सॉरी सी वाला ना, सी वाला है। सुमन कुमार, सत्या, अंजलि, भूपेश, विशाल, बहुत अच्छा।
सात नंबर क्वेश्चन में आगे बढ़िए, सेवन नंबर में बढ़िए। तो भैया सेवन नंबर में बढ़ा हो का हो गई, अंडर रूट है ए एंड ए, हाँ एक मान का होए। पहला है इसका मान होगा ए स्क्वायर, दूसरा है अंडर रूट ए, तीसरा का है ए या जीरो। बताओ का होए। सेवन में बताइए। अंकिता यादव खुश हैप्पी, नाम ले लिया, अब लाइक करिए फटाफट। चलिए, ये सब छोटे छोटे बच्चे हैं, नन्हे मुन्ने पिल्ले भर के ये सब आते हैं, ऐसे घूम टाल के चले जाते हैं आराम से, पढ़ने वढ़ने थोड़े आते हैं। देख लेते हैं और क्या हाल चाल चल रहा है यहाँ पे। बढ़िया है, चल भैया ठीक ठाक है, सब बढ़िया है। देखो बहुत हार्ड क्वेश्चन नहीं बताऊंगा, बताऊंगा तो उसका आंसर भी बताऊंगा, यू डोंट वरी, कोई टेंशन की बात नहीं है। चलो <coughs> ये बताओ, संख्या चौसठ का घात रूप है, चौसठ का घात रूप है, सुनिए मैं क्या बोल रहा हूं, जल्दी करें आठ नंबर में। <coughs> जिनको भी बेसिक नहीं आता है ये उन्हीं के लिए है। सात नंबर का सही जवाब होगा साथियों, इनका मल्टीपल होगा तो ये हो जाएगा ए का स्क्वायर, हाँ, या फिर इसे तुम ऐसा भी कर सकते हो, ऐसे भी कर लो, कोई दिक्कत नहीं है। तो फाइनली इसे ए इंटू ए करेंगे, इनका दो दो का क्या बन जाता है, जोड़ा बन जाता है, एक ठीक बाहर निकल जाएगा, बस यही आंसर आएगा ए। सात में ए। आठ में सबसे पहला जवाब महाबोधि बेगम ने दिया है, योगेश एजुकेशन और सचिन। चौसठ में मुझे लगता है कि दो का घात छः होगा, डी वाला, दो दूना चार दूना आठ दूना सोलह दूना बत्तीस दूना चौसठ, टू का पावर सिक्स, टू का पावर सिक्स, ठीक है। क्वेश्चन नंबर नौ, चलो बताओ फट से, बहुत जल्दी बताना का मान, जिसे बोलते हैं ग्यारह का घन है।
<coughs> चल भैया रेडी एंड गो। ग्यारह नंबर दस नंबर बताओ भाई। बहुत अच्छा, वेरी गुड। नाइन में कोई जवाब दिया है, तरीका देख लो भाई। अगर नाइन का बता रहे हो तो आप नाइन ए कमेंट में करोगे अगर ए सही है। अगर डी सही है तो कमेंट में नाइन डी लिखेंगे, तभी मैं बोलूंगा। ऐसे टेन में भी करेंगे क्वेश्चन नंबर के साथ ऑप्शन नंबर। नाइन नंबर में कोई सबसे पहले बताया है तो उनका नाम है भूपेश चतुर्वेदी, महाबोधि बेगम, योगेश, स्वीटी सिंह, बिंदु बिश्नोई। इलेवन का क्यूब होता है थर्टीन एंड थर्टी वन, सो इसका सी वाला सही है नाइन में। अब आ जाओ टेन में, टेन में आ जाओ, बहुत हो गया नाइन में। देखो जरा देखो ना, math का पूरा मिला के एकदम खिचड़ी प्रैक्टिस हो रहा है ये। इसमें सब कुछ टच करेंगे जो मेरे दिमाग में आ जाएगा। मैंने कोई क्वेश्चन का पेपर नहीं बनाया पहले से, इसी में सब बना है, जिधर को खोपड़ी घूमी उधर से आ गया बस। और ये सब आना चाहिए आपको, कोई बहुत बड़ी बात तो है नहीं। कक्षा छः के नीचे का ही सब है। आप कक्षा छः का math पढ़ रहे हो, भले आप यूपीएससी का तैयारी कर रहे हो भाई। हाँ, शुरू में मैंने कहानी बता दिया था कि लड़का यूपीएससी की तैयारी कर रहा था, रिसेप्शन पर बैठने वाली लड़की से मोहब्बत कर बैठा और दोनों में रिश्ते बने, मिलने लगे, प्रोग्राम आगे बढ़ा, शादी कर लिया और फिर लड़का उसी coaching में बन गया चपरासी, क्योंकि काम तो अच्छा किया था लेकिन वक्त बुरा था। हाँ, सही काम सही टाइम पे करें, तैयारी होने के बाद किए होते तो अच्छी बात थी। चलो देखो, मेरा मतलब किसी की भावनाओं को ठेस पहुंचाना नहीं है, समझ जाओ तो ठीक है। उनतीस नंबर, इसका आंसर उनतीस होगा। टेन में सी। इलेवन नंबर पे आगे बढ़े। ऐसे ही हाल मेरे साथ भी कुछ हुआ है तो मैं बताऊंगा बाद में। ये जो सब सिस्टम इतना पीछे चल रहा है तुम देख रहे हो। चलो अब ज़्यादा मत समझो। चलो ये बताओ कि इसमें सात यक्स स्क्वायर प्लस तीन x square plus x square, ये व्यंजक है, ये बीजगणितीय व्यंजक है, ये कितना पदीय व्यंजक है? चलो बताओ। एक पदीय है। देखो मैंने कह दिया मेरे साथ भी हुआ है, लोगों के एकदम दिलवा खुश होएगा। दो पदीय, तीन पदीय या चार पदीय? कै पदीय व्यंजक है भैया? हम्म, ग्यारह का घन एक सौ इक्कीस होता है गधा। आर्यन कुमार, समरीन सैफी, ममता रानी, प्रियांशु शर्मा, बताओ हो भैया, कायक शर्माता। कल के जने हमारे फोन में मैसेज कई के कहत रहन कि क्लास में जो अवधी भाषा बोला था ना, गंवार वाली भाषा है, उनका नहीं पता है देसी देसी वाला गाना सुना दिया ना तो एक बार। हाँ, अपनी बोली और अपना भाषा अपनी पहचान होता भैया। चलो, तो ये एक पदीय व्यंजक है, एक पदीय व्यंजक है, सब एक ही परिवार के हिस्सा है, बीबी बच्चे। हाँ, ये सब जुड़ जाएगा क्योंकि सब सजातीय पद है, ये जुड़ जाएगा तो सात तीन दस एक ग्यारह एक्स स्क्वायर आएगा फाइनल में। ये आंसर है बस, एक पदीय व्यंजक है, सो आंसर हो जाएगा ग्यारह ए। इनका लोग का तीन पद दिखात रहा ना, सोचत रहन एक ठीक है, एक ठीक है, एक ठीक है, वो सब एक पदीय हो जाएंगे, सब जुड़ जाएंगे आपस में। ठीक है, देखो कितने लोग गड़बड़ा गए ना इसमें। ग्यारह नंबर में आंसर जो दिया सबसे पहले समरीन सैफी ने दिया, सही बताया था, अंजलि राव ने गलत बताया था, प्रियांशु गलत बताया था, मनीष ने गलत बताया था और सुमन कुमार सत्या। देखो बहुत लोग गलत बताए हैं, फालतू इज्जत का बेइज्जत ना करो, जाने दो, कोई बात नहीं है। तेरे गिरने में हार नहीं तो इंसान है, कोई अवतार नहीं। गिर उठ और फिर भाग भाई, क्योंकि जीत संक्षिप्त है, इसका कोई सार नहीं। बारह नंबर में आगे बढ़े, आइए सब कुछ लपेट लेते हैं, पूरा पूरा का पूरा मैथ। ये बताइए, एक त्रिभुज की भुजाएं, सही लिखा हूं हिंदी ना? एक ट्रायंगल की साइड्स जो है वो क्रमशः है तीन सेंटीमीटर, दो सेंटीमीटर व नौ सेंटीमीटर, तो त्रिभुज होगा कौन होगा भैया? समबाहु त्रिभुज, विषमबाहु त्रिभुज या समकोण या त्रिभुज संभव ही नहीं होगा। ऐसा का है का हो? तीन भुजा दिया है काहे ना बने? सजला बताओ, सभी बताओ, जल्दी जल्दी बताओ।
मनीष जी कह रहे हैं खुदा ने जब तुझे math पढ़ाया होगा तो सबसे पहले मुझे math की क्लास से भगाया होगा। नहीं भगाया नहीं, तुम उसके साथ चले गए थे पिकनिक पे। जिनको नहीं समझ में आ रहा कोई बात नहीं, मैं बताऊंगा। चलो ट्वेल्व नंबर में बताओ भाई। सबसे पहला जवाब प्रियांशु ने दिया है बी नंबर। अब हम को यही पता है कि 99% बी वाला बताएंगे, सब बी वाला बताएंगे, ठीक है, बताए लो, कोनो दिक्कत नहीं है, मैं बता दी बी वाला। चलो हम्म, तो सारा रोमांस मैं खत्म करते हुए बता दूं कि बी वाला गलत है, बी वाला गलत है, विषमबाहु त्रिभुज नहीं। इन दो भुजाओं का योगफल पांच हो रहा है और बड़की भुजा बहुत लंबी है, नौ है। अगर किसी त्रिभुज की दो भुजाओं का योगफल तीसरी भुजा से छोटा होता है तो त्रिभुज संभव नहीं होता है। तो ये यहां पर कोई ट्रायंगल संभव नहीं होगा, डी वाला ऑप्शन होगा। ये है कॉन्सेप्ट math का, ठीक है, कोई त्रिभुज नहीं होगा। सचिन कुमार आ रहा भैया सभी को समझ में? समझे जाओ धीरे धीरे। हम्म, सामने से हट जाता हूं तो देखा करो बोर्ड को, लोग मुझे ज्यादा देखते हैं इसलिए मैं हट जाता हूं कभी कभी, नजर लगा देते हैं यार, मैं बीमार हो जाता हूं ना इसीलिए। आगे बढ़े तो कोण वाला भी लपेट दें का इसी में नहीं। हम्म, चलो करड़ी तो मैं पढ़ाया हूं हाल ही में, अभी ये बताओ अंडर रूट छत्तीस, हाँ ये करड़ी है, ये है लिखो, सिर्फ करड़ी तो नहीं लिखूंगा मैं। ये किस प्रकार की करड़ी है बताओ? शुद्ध करड़ी है कि मिश्रित करड़ी है? हाँ, या सी वाला नॉन ऑफ दी, जिनमें से कोई नहीं। बताओ शुद्ध करड़ी है कि मिश्रित है? इलेवन नंबर में बताओ, A B C, sorry thirteen number, जल्दी करें। किसको ये संजना बोल रही भाई? जिनको भी ganit में कुछ भी नहीं आता है वो PVR study ऐप में जाकर के पूरा Basic math का कोर्स ले सकते हैं। अभी न्यू बैच कटली से आया पच्चीस तारीख से, बिल्कुल जीरो से। <coughs> कहू कहा था कि हमारे सर जी बहुत नीक हैं, इनका यहाँ पे नजर लग जात है। हाँ बिल्कुल लग जात है। तो थर्टी नंबर में सी वाला सही है भैया, कौन सा सही है? सी वाला। देखो तुम्हारे सारे भ्रम दूर हो रहे हैं, ये करड़ी है ही नहीं। मुझे पता था कि तुम ए वाला बताओगे, कुछ लोग बी वाला बताएंगे, कुछ लोग सी वाला बताएंगे। ये करड़ी है ही नहीं। कभी कभी आंखों का देखा कानों का सुना भी सच नहीं होता है। जैसे आपकी उसकी बातें जो वो कहती थी और जैसा वो दिखती थी, ना वो वैसा थी ना वो वैसा सच कहती थी, समझ रहे हो? तो वही यहाँ भी है, आंखों से देख रहे हो करड़ी जैसे दिख रहा है, लेकिन ये करड़ी है नहीं, है ना? तो याद रखना, कभी कभी आंखों का देखा और कानों का सुना भी सच नहीं होता है। हम्म, तो ये करड़ी नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि इसके बारे में तुमने पढ़ा नहीं है। एक्चुअली होता क्या है कि किसी भी संख्या का अगर <coughs> कंप्लीटली मूल निकाला जा सके, चाहे वो वर्ग हो, घन हो या चार मूल पांच मूल जितने भी हो, तब वो करड़ी नहीं होती है। जैसे इसका अगर आप निकालोगे, वर्गमूल करोगे तो छह आएगा, ठीक है। तो ये करड़ी नहीं है, ये करड़ी है ही नहीं। चलो इसको मैं आसान आसान क्वेश्चन ही दूंगा, मुझे पता है कि थोड़ा सा उल्टा पुल्टा क्वेश्चन दिया तो भाग जाओगे तुम लोग। हम्म, तो नहीं, मैं भगाना नहीं चाहता। Basic math में मैं बहुत कुछ पढ़ाया हूं। ये बताओ मुझे सभी लोग ध्यान से, एकदम इज्जत और प्यार से देखना बढ़िया से, ये बताओ कि हमें कौन सी संख्या है जो पांच से पूर्णतः विभाजित है। बिना भाग दिए बताना, एकदम केवल एक नजर देखना, बस पहली नजर में बता देना। इसमें कौन सी संख्या पांच से पूर्णतः विभाजित है? क्वेश्चन नहीं लिखूंगा, बताओ। फाइव से डिविजिबल नंबर कौन सी है? मोबाइल में टाइप करना है, कॉपी पेन नहीं चाहिए। एक बात में बताओ। चलो योगेश कुमार नंबर दे रहे हैं कि कहीं कोई आ जाता तो बढ़िया रहता, पढ़ाई लिखाई करने से का ही फायदा है, किसका भला हुआ है। हाँ, पढ़बा लिखबा तो होबा खराब, खेलबा कूदबा बनबा नवाब। फोर्टी नंबर में अगर कोई जवाब दिया है तो सबसे पहला अगर कोई जवाब दिया है तो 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 उनका नाम है सबसे पहले भूपेश चतुर्वेदी है, समरीन सैफी, उसके बाद महाबोधि बेगम और विशाल पासवान। कुछ लोग अपने आप को बड़ा स्मार्ट समझाते हैं हो, ये क्वेश्चन नंबर ना डालते हैं, जल्दी से सी लिख देते हैं। हम काहे का बोली तो है नाम जा भगा। सी वाला सही है। ऐसी संख्या जिसका लास्ट का अंक जीरो या पांच होता है वो पांच से पूर्णतः विभाजित होती है। सिर्फ देख के जान जाओ, देख के पहचान जाओ बिना कुछ किए। हम्म, ठीक है, ये है डिविजिबिलिटी रूल, बहुत ही अति इंपॉर्टेंट है।
क्वेश्चन नंबर पंद्रह, पंद्रह नंबर, रोमन अंक भी पढ़ाया हूं तो काहे को छोड़ूं, बेसिक ganit है ना ये, जीरो वाली, हाँ जीरो लेवल है, इसमें सब कुछ आता है जनाब। एक चीज याद रखना, जिनको ganit में कुछ भी नहीं आता है, ये सारी चीजें नहीं पल्ले पड़ रही हैं, उनको सिखाने की हम पूरी गारंटी लेते हैं, बिल्कुल सर्टिफिकेट के साथ। चलो सॉरी ज्यादा बोल दिया, सर्टिफिकेट नहीं लेकिन गारंटी है सिखाने की। कंडीशन है कि आपको मेहनत करनी पड़ेगी। अगर आप भी इच्छुक हैं और इस गुप्त रोग से मारे हैं, मीन्स math की वजह से, इसको मैं ऐसा इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि जब उम्र ज़्यादा हो जाती है, छोटी छोटी चीज़ें नहीं आती हैं तो लोगों को बड़ी शर्म लगती है पूछने में, है ना। वो शर्म अपने भाई बहन से लगती है, अपनी गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड, अपने हस्बैंड वाइफ, किसी से भी लग सकती है कि हे देखा दिक्कत इतना छोटा छोटा नया होता ना, तो उनको बिल्कुल चुप्पे से PVR study app download करके ज्वाइन कर लेना है, वहां पर आराम से प्यार से पढ़ सकते हैं, ठीक है, पूरा कंप्लीट कोर्स। चले आगे, बढ़िया है, चल भैया। हाँ तो पंद्रह नंबर क्वेश्चन ये बताओ कि रोमन संख्या, रोमन संख्या ही इसको बोल सकते हैं, यल का मान क्या है। इसको कोर्स को ज्वाइन करेंगे ना तो पर्सनली हमें जो है आपका नंबर भी मिलेगा, आप हमसे डाउट भी पूछ सकते हैं, आपको सपोर्ट किया जाएगा बिल्कुल। जल्दी करें, पंद्रह नंबर। <coughs> देखो अब तो आपका डाउट दूर हो गया होगा कि आपको ganit आती है कि नहीं आती। बहुत से ऐसे बच्चा पार्टी हमारे हैं जो अपने आप को समझ ही नहीं पाते हैं कि हमें आती कि नहीं आती है, वो कंफ्यूज रहते हैं। हमको तो यूपीएससी वाला सिलेबस चाहिए था गुरुजी, और तुम पढ़ा रहे हो ये जोर घटाना, हम काहे को ज्वाइन करें। हम कहते हैं अच्छा बच्चा सुना, तुम हमें दो सवाल बताए दो, हम तुमको यूपीएससी वाला दिला देंगे। फिर दो क्वेश्चन पूछते हैं तो आ जाते हैं औकात पे, कहते हैं नहीं हमें अब जीरो से पढ़ना है। जरूरी है बेस जानना जरूरी है, हवा में उड़ो लेकिन धरती मत भूलो। चलो तो पंद्रह में सी नहीं होगा, डी वाला सही है। रोमन अंक यल का जो है मान है वो पचास होता है। सबसे पहला अगर कोई जवाब दिया है तो उनका नाम मैं जरूर बोलूंगा। हम्म आ, सही जवाब जो सही तरीके से दिया है उनका नाम है भूपेश और गुड्डी यादव, बिंदु बिश्नोई।
एक और पूछ ली कहा, चलो ये बताओ रोमन संख्या साठ का मान एक और बता दो रोमन अंक से, फिर आगे बढ़े कुछ दूसरा। <coughs> X L L X L X X X X X. अरे कुछ और मत समझना, बहुत ज्यादा समझने लगे हो तुम लोग। चलो बताओ सोलह नंबर में जूही जी बताइए, अरविंद यादव, आतिफ शेख, अभिषेक गुप्ता ने सबसे पहला जवाब बताया है, लेकिन तरीका गलत है, थोड़ा सा पूरा गलत है तरीका। महाबोधि बेगम ने सबसे सही तरीके से बताया है, पहले बताया है, भूपेश चतुर्वेदी ने बताया है। गौरी, सोनम दुबे और मस्ती न्यूज रूपा नाम है ये सब, कुछ मंगल ग्रह से आए हैं, कुछ शनि भगवान के पास से आए हैं, सब आए हैं लेकिन पढ़ने के लिए। तो एलेक्स देखिए रोमन अंक में एक नियम मैंने बताया था, क्या था कि अगर बड़े मान वाला जो सिंबल है वो छोटे मान वाले सिंबल के बाईं तरफ रख दिया जाता है तो दोनों का मान जोड़ दिया जाता है आपस में। यल का मान पचास होता है, एक का दस होता है, तो पचास धन दस बराबर साठ। ठीक है, सही है, बढ़िया है। एल एक्स मतलब चालीस होता है। ए भैया ये बतावा, बचपन में सब ही दसवीं में पढ़े रहे ना, पढ़े रहे ना, कुछ जने स्कूल जाके पढ़े रहे, कुछ जने सोर्स लगा के पढ़े रहे। तो अभी बताओ कि अगर किसी परीक्षा में किसी नहीं हाई स्कूल के मान लो यूपी बोर्ड वालों का एक बचवा का प्राप्तांक है 420 नंबर, हाँ? और ओके पूर्णांक है 600 नंबर, तो प्राप्तांक का परसेंटेज बताओ। इसको थोड़ा आसान क्वेश्चन आए इसलिए इसको हम 400 कर देते हैं, हल करने में आसान रहेगा। बताइए, चल भैया। हम्म ए इसमें ऑप्शन नहीं देंगे, वैसे लिख दो बस आप। चालीस परसेंट, साठ परसेंट, सत्तर परसेंट, नब्बे परसेंट क्या आएगा? क्वेश्चन नंबर मत डालना, कोई जरूरी नहीं। चलो देखिए, जिनको भी ganit नहीं आती ना, मैं पूरे दिल के साथ कहता हूं, पूरी ईमानदारी के साथ सिखाने की पूरी गारंटी है, बशर्ते आप सीखना चाहते हो। एक बड़ी सच्ची बात है, अगर आप अपने आप को नहीं बनाना चाहते ना कामयाब, तो कोई दुनिया की ताकत आपको बना नहीं सकती, कुछ भी नहीं कर सकती आपका, सरकार कुछ नहीं कर सकती, आपके माँ बाप कुछ नहीं कर सकते, आप बर्बाद हो सकते हो, बिल्कुल हो सकते हो। घर वालों ने पैसा दिया, रूम ले दिया, coaching लगवा दिया, मोबाइल दे दिया, गाड़ी दे दिया, और तुम फलानी घुमा रहे हो यहाँ, सब्जी का पैसा उनके पीछे खर्चा कर दे रहे हो, तो क्या करेंगे? तुम्हारे पीछे डंडा लेके थोड़े घूमेंगे, समझ रहे हो ना? तो अगर आप चाहते हो अपने आप को बनाना तो आप सीख सकते हो, हम गारंटी लेते हैं। ठीक है, चलें।
सत्तर परसेंट कोई बता रहा है, कोई अस्सी परसेंट बता रहा है, कोई दशमलव में बता रहा है। मुझे तो लग रहा है दशमलव में तो नहीं आएगा यार, फंस गया मामला का। सोचा था कि दशमलव ना आए लेकिन आ गया दशमलव ना। चलो देखो ठीक है, इसका एक सूत्र होता है, परसेंटेज बराबर प्राप्तांक का गुणा करोगे सौ से और भाग करोगे पूर्णांक से, ठीक है। तो दो जीरो से दो जीरो निपट गया और ये भैया फंस गया यार, दो सौ बटा तीन होएगा, दशमलव में ही आएगा, तीन छंग अठारह, तीन छंग अठारह, sixty six point six seven आप लिख सकते हो या फिर sixty six point six percent something, ठीक है, लगभग में। चार सौ बीस किया होता तो छह सते बयालीस यार आ जाता, सत्तर परसेंट ना, चार सौ बीस ही सही था पहले। छाप लो भैया, चलो आगे बढ़ी। तो ये बताओ सब ईमानदारी के साथ अठारह नंबर में बिल्कुल दिल लगा के बताना, एकदम अच्छे से मेहनत से। हाँ ये बताओ कि जो संख्या है दो सौ ना, ये संख्या एक हजार की कितना परसेंट है बतावा, कितना परसेंट है ये? हम्म अगर मैंने कहा कि आपके छह महीना की टोटल फीस ओनली वन थाउजेंड रुपए है, सिर्फ एक हजार, और हमने होली में आपको दो सौ रुपए का छूट दे दिया, तो आपको यह बताना है कि कितने परसेंट की छूट मिल रही है। जल्दी करें, जल्दबाजी नहीं। चलें, हम्म अठारह नंबर में जवाब दो भैया, ऑप्शन दे दूं का? बिना ऑप्शन के बताओ, नहीं बताऊंगा ऑप्शन, छोड़ो। क्वेश्चन नंबर के साथ बताना। अठारह नंबर ट्वेंटी परसेंट, अठारह नंबर पांच परसेंट, अठारह नंबर सात परसेंट। चलो वैसे पिछले क्वेश्चन से इसका कोई संबंध नहीं है। हाँ तब बढ़िया है। चलो देखा, यही सब बेसिक ganit है जो तो सब हवा में उड़त है ना, जब तक बेसिक ना आए तब तक कुछ नहीं उचड़े वाला भैया, गड़बड़ाया जाएगा। देखो कह रहा कि दो सौ जो है वो एक हजार का कितना परसेंट है। हम मान लेते हैं कि एक हजार का यक्स परसेंट कितना है, दो सौ है। तो ऐसे बनती है सिचुएशन, पढ़ाया हूं ऑलरेडी, है ना। दो जीरो से दो जीरो निपट गई होएगा, दस यक्स बराबर दो सौ। इनको ऐसे भी लिख लो, कोनो दिक्कत नहीं है।
ट्वेंटी परसेंट है वो भैया, कितना है? Twenty percent. इनको मैं सिद्ध भी करके दिखा दूं तुम्हें सही है कि गलत है। देखो math और केमिस्ट्री ये दोनों बड़ा खतरनाक है। केमिस्ट्री यानी साइंस में पता है क्या है, बेटवा से बाप का पता लग जाता है, बाप से बेटवा का पता लग जाता है। और math में क्वेश्चन से आंसर का पता लग जाता है, आंसर से क्वेश्चन का पता लग जाता है। देखो कैसे क्वेश्चन है कि एक हजार का बीस परसेंट बताओ। एक हजार का बीस परसेंट करने पे दो सौ आना चाहिए बस। तो एक हजार गुणा बीस बटा सौ, दो जीरो से दो जीरो आप निपटा दो भाई साहब, दो सौ आवा ना। सभी को समझ में आ गया तो एक बार फटाफट सेशन को लाइक कर दें तुरंत, जल्दी से देर ना करें। और नहीं लाइक करेंगे तो फिर आप जाने आपका काम, क्लास व्लास नहीं मिलेगी तो हमारा कोनो जिम्मेदारी नहीं है फिर। हम्म ए भैया बताओ, रचना यादव समझ में आ रहा है? अंजलि राव, बाबुआ जी, सुजीत, बिंदु बिश्नोई, आप संडे को टेस्ट हो रहा है, संडे को ऐसे भैया कुछ अलग अलग होता रहता है, कुछ अलग कुछ अलग होना चाहिए बस। कितना लोग लाइक ना करे, सही सही बता ईमानदारी से। रात के टाइम है, जाना तक ना है, गुरु से कपट मित्र से चोरी, और आगे नहीं सुने हो तो मम्मी पापा से पूछ लेना क्या बोलते हैं इसके आगे। तो ये उन्नीस नंबर था, नहीं अठारह नंबर, हाँ उन्नीस बन गया था। बीस नंबर में आ जाओ, क्वेश्चन नंबर बीस। ये बतावा सभी ईमानदारी के साथ एकदम सच्चे दिल से कि थर्टीन बटा ट्वेंटी फाइव का मान है, का है वो? परसेंटेज में कन्वर्ट करोगे तो क्या आएगा? पचास परसेंट आएगा, चौसठ परसेंट आएगा, या बावन परसेंट आएगा, या फिर तुमका कुछ ना पता तो लिख दिया है नॉट, एन ओ टी में जो कुछ नहीं आता है। जल्दी करें। बहुत अच्छा, वेरी गुड। इसमें कौन कौन बताएगा भाई? सिंपल बोल रहे हैं कि आपकी शादी हो गई है। भैया कमेंट ऐसा मैं छोड़ दिया हूँ, बहुत दिन से नहीं पढ़ता हूँ, नहीं अब तक मेरी कई बार शादी करवा दिए होते। एक होते हैं मौसिया घर में, एक हो, मतलब रिश्ते में एक होते हैं फुफ्फा, उनको सबसे टेंशन रिश्तेदारों की शादी की होती है। तो तुम उसमें से कहा हो भाई? हाँ शादी हो गई होती तो इतना रात में पढ़ाते हैं हम, इतना समझदार हो ही शादी रात में।
आगे क्या ही बोलूं, जाने दो, छोड़ो। चलो देखो समझदार हो गए इतने। चलो तो इसका सबसे सही आंसर क्या आएगा ट्वेंटी नंबर में? कोई अगर आंसर दिया है सबसे पहले तो उनका नाम मैं जरूर बोलूंगा। और ऐसी महान आत्माओं में सबसे बड़ी आत्मा है जिनका नाम है, वो सही तरीके से अगर बताया है तो अंजना ने आधा सही तरीका बताया था, आधा गलत तरीका था। और गुड्डी यादव और समरीन सैफी, ये दो हैं। परसेंटेज में बदलने के लिए 100 से गुणा करेंगे, 25 से डिवाइड करोगे 4 आएगा, और इसको जो 13 से 4 में मल्टीपल करोगे तो तेरह चौका बावन होता है, ये हो जाएगा बावन प्रतिशत, यानी आपका सी वाला सही है। 20 में सी, 20 में सी नंबर। लाइक कर दो फटाफट भैया। नहीं शादी वादी नहीं किए हैं, शादी के लायक कोई मिल नहीं रहा है और हम अकेले में बहुत लायक हैं, समझ रहे हो कि नहीं? हाँ, कोई मिलेगा तो बताना, वैकेंसी खाली है, कोई दिक्कत नहीं। चलो देखते रहते हैं, आगे बढ़े। अगला सवाल देखिएगा और मुझे बताइएगा। परसेंटेज और क्या पढ़ाया था? भिन्न भी पढ़ाया था, भिन्न में कई तरह की भिन्न पढ़ाया था ना, सजातीय पद भी पढ़ाया था। सजातीय पद है पहला X Y Z, X square Y square Z square, तीन एक्स स्क्वायर चार एक्स स्क्वायर यक्स स्क्वायर और नौ वाई, वाई स्क्वायर एक्स। चलो बताओ ट्वेंटी वन में कौन सा सही है, जल्दी करें, बताएं क्या आएगा इसका आंसर। सजातीय पद को इंग्लिश में लाइक टर्म्स बोलते हैं, जहां तक मुझे पता है। ट्वेंटी वन नंबर है ना ये? हम्म, ट्वेंटी वन का अगर कोई बता रहा है सही तरीके से तो उनका नाम है सबसे पहले सुमन कुमार सत्या, उसके बाद गुड्डी महाबोधि बेगम, बिंदु बिश्नोई, ठीक है। सजातीय पद लाइक टर्म्स, इसमें डी वाला सही है भाई साहब, इक्कीस में डी।
बाकी सभी सजातीय पद नहीं है। सजातीय पद के लिए चर समान होना चाहिए और उनकी घात समान होनी चाहिए। इसको पढ़ाते समय बताया था बहुत सारे एग्जाम्पल के साथ, जैसे आपकी शादी विवाह में आजकल सामाजिक नीतियों के अकॉर्डिंग सेम जाति बिरादरी होनी चाहिए और उनकी आर्थिक स्थिति भी लगभग लगभग समान ही होनी चाहिए, है ना? तभी होता है, नहीं लोग कहते हैं सही नहीं है रिश्ता ये। तो वैसे इसमें भी सब कुछ देखा जाता है। तो ट्वेंटी टू नंबर, अच्छा क्वेश्चन तो आज हम पहले नहीं लिखे रहे हैं, लेकिन फिर हम संभाल लेंगे ना, तो लोग आगे नहीं निकल पाया। चला चलो बताओ, ये परिमेय है रेफनल नंबर या परिमेय है? जल्दी करो बताओ, फटाफट बताओ क्या है ये, परिमेय है क्या परिमेय है? ट्वेंटी थ्री बताओ। अंडर रूट तीन और ये अंडर रूट बारह का है भाई ये? नंबर एक परिमेय है, क्वेश्चन नंबर के साथ बताना, या अपरिमेय है। रेफनल नंबर बोलते हैं परिमेय को, इरेशनल नंबर बोलते हैं अपरिमेय को। जल्दी करें, जिनको नहीं आता, जिन्होंने नहीं देखा वो क्लास को रेगुलर देखें। हम्म, कोनो दिक्कत नहीं किसी को ना? हम्म, भूपेश चतुर्वेदी सबसे पहला जवाब है बाईस नंबर में इनका, समरीन सैफी, महाबोधि बेगम, अंजलि राव और रूपा, सोनम दुबे, विशाल पासवान, अरविंद। तो भैया हो एक बी वाला सही है, अपरिमेय है, नाट परमेय। लेकिन एहमे ना तुम लोग कंफ्यूज हो, मुझे पता है। तेईस नंबर में सब ही लोग बी वाला बताएंगे, लेकिन हम कहेंगे ए वाला है। तेईस नंबर का आंसर प्राइम है। ये प्राइम और प्राइम का है हो? हाँ भाई कृष्णाकांत जी, क्या नाम है आपका? जो भी आप, निवेदन है कि कोई प्रकार का टिप्पणी ना करें बिना काम किया, अन्यथा आपको यहां से ब्लॉक करने में मात्र पांच सेकंड लगेगा। चलें, देखो ये परिमेय संख्या है। एक्चुअली बात ये है कि इनका जब आपस में गुणा होए ना भैया, तो ये बारह तिहाई छत्तीस हो जाएगा, इससे ऐसे, हाँ? और तो का सबका पता है कि छत्तीस का वर्गमूलवा होते छः, और छः का हो एक परिमेय संख्या, तो आप कह सकते हो कि ट्वेंटी थ्री का है रेफनल नंबर है इसका आंसर। ठीक है, समझ में आया ना?
बिंदु बिश्नोई बिल्कुल टेस्ट लेते हैं, काहे को आप कंफ्यूजन में है? हाँ काहे कंफ्यूजन में हो भैया, टेस्ट होता है। तो ट्वेंटी थ्री होएगा, ट्वेंटी फोर नंबर लिख लिया, फिर यही में लगे हाथ। कहाँ से क्वेश्चन रहेगा? परमीय अपरमीय तो पढ़ाई दिया, सब तो पढ़ाया है, कहाँ से पूछ लूँ मैं? हम्म तो ये बताओ सभी लोग, सर्वसमिका पढ़े या आइडेंटिटी बोलते हैं इंग्लिश में, सर्वसमिका मीन्स आइडेंटिटी है कौन है भैया? देखा ध्यान से देखा, एकदम नजर गड़ाई के। इसमें सर्वसमिका कौन है बताइए? जिनको नहीं आ रहा वो लिखेंगे ट्वेंटी फोर नंबर में नो, मतलब ई नंबर एक और ले लो, नॉन ऑफ दीज. चलो जिनको नहीं आता है वो बता देंगे नॉन ऑफ दीज. आकृति जी बहुत अच्छा, वेरी गुड। ममता रानी, जो भी सुनाना है नंबर दिया गया उस पर मैसेज करिए, मैसेज करिए या कॉल करिए, हमारी टीम के द्वारा आपको कांटेक्ट किया जाएगा। निवेदन है यहाँ पे जो हो रहा है उसको होने दीजिए। <coughs> तो 24 नंबर में सही जवाब दीजिए, नाम बोलेंगे सबका, बाकी यहाँ पर हम नाम बोलने के लिए नहीं नवनिर्वाचित किए गए हैं भैया। इसका सही आंसर है डी नंबर, यानी 24 में डी नंबर सही है। ऐसा इक्वेशन जिनमें भाई देखो मैंने तुमको बताया था ना, ये बिल्कुल मतलबी की तरह होते हैं। एक देसी एग्जाम्पल बताया था दैनिक जीवन से, जैसे इंसान होते हैं ना कुछ दुनिया में मतलबी, बेवफा, धोखेबाज, गद्दार ना, सुने होंगे नहीं कहीं? सुने होंगे। जरूरत और अपने गर्ज के अकॉर्डिंग पल भर में चेंज हो जाते हैं, यानी हर किसी के साथ वो सेटिंग कर लेते हैं, अच्छा खासा चल जाते हैं। वो क्या है, ये सर्वसमिका इन्हीं को कहते हैं, इनके गुण हैं मैथ की भाषा में, ठीक है। ऐसा मैं इसलिए बोल रहा हूं कि सर्वसमिका में क्या है कि अचर पद का कोई भी मान रखिए, दोनों पद हमेशा बराबर होते हैं, एल एच एस और आर एच एस दोनों पक्ष बराबर होते हैं, ठीक है। लेकिन समीकरण इसका जस्ट अपोजिट होता है ईमानदार वाली पार्टी में। समीकरण में अज्ञात राशि का एक निश्चित मान ही होता है जिससे दोनों पक्ष बराबर हों।
ठीक है, बस इतनी सी बात है। समीकरण और सर्वसमिका का इतना सा अंतर है। अगर आप रेगुलर क्लास में आए होंगे तो आपको मिला होगा ये सब, नहीं आए मिला तो मिल जाएगा आगे। चलें आगे, डन भाई। चलो एक नंबर और क्वेश्चन लिख लो यार, ये तो पेज भर गया यार। एक नंबर और लिख लो, पच्चीस नंबर। लास्ट क्वेश्चन में क्या पूछ ली तो लोग से बता दें ईमानदारी से। चला ये बताओ कि सबसे बड़ा कोण कितने अंश का होता है? सबसे बड़ा कोण सुने हो कि नहीं? हम्म, कितने अंश का होता है? नब्बे अंश का तो मैंने सुना था, एक ठीक एक सौ अस्सी का भी सुना है। मैंने लिखूंगा नहीं, सब लिख दूंगा, तुम बता ही लोगे। चलो बताओ, कोण सबसे बड़ा कितने अंश का होता है? कैमरा की बैटरी डिस्चार्ज हो गई, मुझे आधा मिनट देना वरना बंद हो जाएगा चट्ट से। अभी फोन अभी नहीं करना कोई भी, बाद में करना, अभी क्लास हो जाए तब। अभी क्लास खत्म हो जाए तो कॉल करिएगा, ठीक है। चलें आगे, बढ़िया हो गया। तो भाई सबसे बड़ा जो कोण होता है वो तीन सौ साठ का होता है। बहुत अच्छा Nishant Singh, very good, hmm very good, ठीक है। इकरा नासिर जी, मैं आपका कमेंट देख रहा हूं, आप कोई काम का कमेंट करिए ना, मतलब का, मतलब का कमेंट करिए तो पढ़े मैं। हाँ देख रहा मेरे भी लाइन उल्टी पुल्टी हो जा रही है, पढ़ूं मैं, पढ़े मैं नहीं। तो सबसे बड़ा कोण जो होता है वो होता है पच्चीस नंबर का तीन सौ साठ। ए भैया कहाँ भाग रहा है, उड़ रहा है ये तो। ए भाई देखो मुझे परेशान ना करो तुम, चुपचाप छोटे। अबे ये बताइए आप लोग वो जानते हैं क्या, ए वो क्या बोलते हैं उसे, जिनके दो कोणों का योगफल नब्बे होता है, क्या बोलते हैं? पूरक संपूरक। हम्म ये बताइए कि अगर एक कोण जो है, क्वेश्चन नंबर नहीं डालूंगा, पच्चीस नंबर ही जान लेना है, किसी एक्स्ट्रा में बता रहा हूं। ये बताओ कि कोण पचास का पूरक कोण बताओ कोई एनीवन।
पूरक कोण बताइए, इनको बोलते हैं क्या जानते हो? कंप्लीमेंट्री बोलते हैं ना, सप्लीमेंट्री एंगल बोलते हैं। इंग्लिश मुझे कंफर्म नहीं है, कंप्लीमेंट्री या सप्लीमेंट्री में से एक बोलते हैं। बताओ क्या बोलते हैं, रुको मैं कंफर्म करके बता दे रहा हूं, बताइए फटाफट। पचास अंश का पूरक कोण बताइए। कंप्लीमेंट्री मतलब होता है पूरक, ठीक है, इसको कंप्लीमेंट्री बोलते हैं, सप्लीमेंट्री बोलते हैं उनको एक सौ अस्सी जिनका योगफल होता है। पचास का कंप्लीमेंट्री एंगल बताइए कितना होगा। सबसे पहला कोई जवाब है तो नीरज मिश्रा का है, और बिंदु बिश्नोई, अंजलि शर्मा, सॉरी अंजलि राव, गुड्डी यादव और बिश्नोई जी का भी है, ठीक है। <clears throat> जानते हो कैसा होता है? सुनो, किन्हीं दो कोणों का योगफल अगर नब्बे होता है तो उसे बोलते हैं पूरक कोण। जिसका हमें पूरक निकालना है उसको नब्बे से देते हैं, चुप्पे से घटाई, और जो आंसर आता है वही हो जाता है उत्तर, ठीक है। कन्वर्जन मीन्स यूनिट का परिवर्तन। कन्वर्जन का मतलब होता है परिवर्तन, यूनिट मतलब मात्रकों का परिवर्तन, जैसे मीटर, सेंटीमीटर, हेक्टामीटर, डेसीमीटर वगैरह वगैरह। तो सबसे पहले हम लंबाई का कन्वर्जन करेंगे आज, ठीक है। इसमें देखिए क्या क्या होता है। एक तो ये होता है जो लंबाई वाला या दूरी वाला, एक होता है लिक्विड का कन्वर्जन, जैसे लीटर, मिलीलीटर, दूध का पैकेट लेते होंगे पाँच सौ एम एल, है ना, तेल लेते होंगे, मस्टर्ड ऑयल देखिए उसमें लिखा होता है दो सौ नौ सौ बारह ग्राम या एक लीटर, ऐसा कुछ देखे हो? हम्म? दूरी या लंबाई या लिक्विड का हो गया। एक और होता है, वो कौन सा होता है? वजन का, ग्राम, किलोग्राम, सेंटीग्राम, डेसीग्राम, मिलीग्राम, है ना, सुने हो कि नहीं? सोना चांदी किसमें तौलते हैं? मिलीग्राम में भी बहुत होता है ना, ग्राम तो बड़ी बात होती है। तो बहुत सारी चीजें होती हैं, अलग अलग चीजों पर डिपेंड करती हैं। सबसे पहला सवाल का जवाब दीजिए, कोई बताएगा एनीवन? पहला क्वेश्चन क्या कहता है? कह रहा साथियों कि एक मीटर में कितना होता है क्या? सेंटीमीटर। पहले आप थोड़ा सा देखेंगे, फिर हम इसको समझाएंगे कि इसको याद कैसे करते हैं, निकालते कैसे हैं, समझते कैसे हैं। तो एक मीटर में होता है सौ सेंटीमीटर। वन का बी वाला ऑप्शन सही है। रंजू पटेल जी, ममता रानी, मीरा गुप्ता, काजल, आलोक, विक्रम, बातचीत बंद। अब सेकंड नंबर क्वेश्चन में जवाब दीजिए।
सेकंड नंबर में जवाब दीजिए, क्या होगा? एक सेंटीमीटर में कितना मीटर होता है या एक मीटर में कितना किलोमीटर होता है? एक बार आप ट्राई करेंगे, चार पांच क्वेश्चन ऐसे हम करेंगे, फिर इसका कंसेप्ट बताएंगे कि इसको समझते कैसे हैं। रटना नहीं है बैठ के, एक मीटर बराबर सौ सेंटीमीटर, एक मीटर सौ सेंटीमीटर, एक किलोमीटर एक हजार मीटर, ऐसे करोगे भूल जाएगा। जितने भी साथी आए हैं इस सेशन को लाइक जरूर करें, बिल्कुल दिल से ईमानदारी के साथ। एक मीटर में सौ सेंटीमीटर होता है और एक सेंटीमीटर में एक बटा सौ। भैया हमें तो कोनो ऑप्शन नहीं यार लग रहा है मुझे। हाँ, यहाँ पे ये वाला जीरो होना चाहिए, जीरो होना चाहिए, नहीं वन में कोई ऑप्शन सही नहीं है। सही है कि नहीं? देखो एक्चुअली होता क्या है साथी मेरे कि एक मीटर में सौ सेंटीमीटर होता है, जानते हो कि नहीं? तो एक सेंटीमीटर में एक बटा सौ मीटर, ठीक है, तो बी वाला सही हो जाएगा अगर हम थोड़ा चेंज कर देंगे तो। बढ़िया, कोई दिक्कत ना किसी को। चलो तीन वाले में जवाब दीजिए। थर्ड में ए बी सी क्या सही होगा? चलो भाई जल्दी करो। सचिन, रीसू, भूपेश, नीरज मिश्रा, ममता, गुड्डी यादव, महिमा मौर्य, जिनको भी सीखना है क्लास को लाइक करना है। मैं बताऊंगा इसका मतलब, समझाऊंगा अभी कॉन्सेप्ट। चलो देखो साथी मेरे, एक किलोमीटर में जो होता है वो एक हजार मीटर होता है, तो वन मीटर में one upon one thousand kilometre होता है, ठीक है। इसमें सी वाला होगा, क्या होगा? तीन में सी वाला होगा, सी। आंसर दीजिए क्वेश्चन नंबर के साथ मिस्टर सोनम दुबे, बात मत करिए। चार नंबर में जवाब दीजिए। अच्छा थोड़ा सा मैं समझा दूं क्या, पांच क्वेश्चन कर लो फिर बताता हूं इसका मतलब कैसे, याद कैसे करते हैं। जिनको भी ganit सीखनी है बिल्कुल दिल लगा के आराम से बैठना है, पूरा क्लास देखना है, छोड़ के नहीं जाना बीच में, छोड़ के गए तो आप जानो आपका काम। एक किलोमीटर में कितना मीटर? फोर का सबसे पहला कोई जवाब दिया है तो उनका नाम है क्या पता है? कुछ नाम ही नहीं है उनका, आसमान में उड़ रहे हो।
भूपेश चतुर्वेदी सही तरीके से जिन्होंने बताया, बाकी सब बी सी बी सी लिख रहे हैं, गलत तरीका है। अगर फोर में तुम्हें लग रहा बी है तो आप कमेंट में फोर बी लिखोगे, सी लग रहा है तो फोर सी लिखोगे, ये सही तरीका है। तो एक किलोमीटर में एक हजार मीटर होता है, सी वाला फोर सी, फोर सी नहीं फोर का सी ऑप्शन, इसका मतलब ये है। ढाई मीटर में कितना सेंटीमीटर भैया? हम्म, चूंकि ए रुकना, वन मीटर में सौ सेंटीमीटर, सो ढाई मीटर बराबर ढाई गुणा सौ, यानी ढाई गुणा सौ पच्चीस सौ, एक अंक पर दशमलव लगाओगे दो सौ पचास आएगा बी वाला, पांच में बी वाला सही है। निशान सिंह बहुत अच्छा। <coughs> सुकृति यादव अयोध्या इनका नाम है। चलो भैया हो गया बढ़िया, आगे बढ़े। आइए अब कॉन्सेप्ट पे बात करते हैं। क्वेश्चन आगे भी है लेकिन अब थोड़ा कॉन्सेप्ट पे बात करें। इसको प्यार से देखिए, समझिए क्या लिखा है। चलो अब समझते हैं कि इसको जानते कैसे हैं, एक्चुअली में होता क्या है, इनकी पूरी कहानी क्या है स्टोरी के पीछे। तो ये कुछ नाम है, <coughs> इसे याद कर लेना, मिली सेंटी डेसी मीटर डेका हेक्टो और भैया किलो मीटर, ये सबके आगे मीटर लगा लोगे, ठीक है, सबके आगे मीटर के आगे मीटर नहीं लगाओगे बस, मिलीमीटर सेंटीमीटर डेसीमीटर, ठीक है, यहां मीटर की बात कर रहे हैं, मिलीमीटर सेंटीमीटर डेसीमीटर हेक्टोमीटर, मीटर के आगे नहीं लगाओगे मीटर। <coughs> ये जो हर जगह मैंने ये जीरो लगा दिया, फिर इसको नहीं लगाएंगे जब पूरा लिखोगे तो, समझ गए। ये मेन कहानी है, सातों बहनियां हैं, यही इन्हीं को याद करना है बस। सात है ना ये गिनो, सात ना। चलो अब कॉन्सेप्ट समझते हैं कि आते कैसे हैं। रटना नहीं है किसी को, मैथ में रटा नहीं जाता है कि रट के याद कर लोगे भूल जाएगा जिंदगी में। जिंदगी की फितरत यही है कि जिसको याद करना चाहो वो याद आती नहीं है, जिसको भूलना चाहो वो भूलती है नहीं। तो फिर याद ना करो और ना भूलो। चलो देखो, जैसे मैंने कहा ये मीटर है ना, मैंने कहा कि एक मीटर में कितना सेंटीमीटर, बताओ, बता भैया। देखो जिनको याद है वो तो कह देंगे सौ सेंटीमीटर, लेकिन एक्चुअली सौ सेंटीमीटर समझेंगे कैसे कि होता है कब, क्यों, थोड़ा तरीका बता रहा हूं, थोड़ा शॉर्ट कर देखना। ये मीटर है ना, हम्म, इनकी नंबरिंग कर लो पहले, one two three four five six seven, सात है ना, ये सात है। हमें क्या करना, मीटर से सेंटीमीटर में जाना है। तो देखो मेरे यार यहाँ पे समझो, मीटर से सेंटीमीटर में जाना है, यहाँ से यहाँ तक ऐसे, हम्म, मीटर से तीर गई सेंटीमीटर में। मीटर चार नंबर पर है, सेंटीमीटर दो नंबर पर है। मीटर का नंबर क्या है, चार, और सेंटीमीटर का दो, घटाओगे क्या आएगा, दो। ठीक है, तो आप क्या करोगे, दो आया ना, वन के बाद दो जीरो लगा दो, बस हो गया। अब बोलना नहीं है, तरीका होता निकालने का, याद नहीं करना, रटना नहीं है। एक मीटर में सौ सेंटीमीटर, ठीक है, चलो ये हो गया। अब अगर मैं कहूं कि एक मीटर में कितना मिलीमीटर, यम यम, बताओ एक मीटर में कितना मिलीमीटर, बहुत आसान है। चलो देखो, आओ इधर, ए भाई मिट जा यार तुम। मिलीमीटर देखो भैया, ये तीर निकलेगी कहां से, मीटर से यम यम मिलीमीटर में, तो चार नंबर पर है का, मीटर चार नंबर पर है, मिलीमीटर एक नंबर पर है, चार में से एक घटाओ तीन, यानी एक के बाद तुम तीन जीरो लगा दो, कोई गलत नहीं कर सकता। गूगल पर सर्च कर लो, एक मीटर में एक हजार मिलीमीटर होता है। एक बार कमेंट करके बताओ ये तरीका समझ में आ रहा है, मस्त है। भूलना नहीं कभी, नहीं रटना नहीं है तुमको, याद नहीं करना कभी, कभी याद ही नहीं करना है, एक को गलत नहीं हो सकता। गूगल पर सर्च कर लेना बाद में और बताना मुझे अगर कुछ गड़बड़ हुआ तो। चलो और आगे बढ़े, चल भैया एक और देखा, फिर यही में लगे हाथ। अब देखो अगर आपको निकालना हो कि वन सेंटीमीटर में, ए रुक रे दादा रुक, वन सेंटीमीटर में कितना मिलीमीटर, चलो आप बताओ सेंटीमीटर में कितना मिलीमीटर। भाई साहब सेंटीमीटर को पकड़ो कहाँ, ये बगल है, दोनों पड़ोसन है। ए रुक, तुम क्या भाग रहा है, चलो सेंटीमीटर से मिलीमीटर, तो ये दो नंबर पर है, वो एक नंबर पर है, दो में से एक घटा लो भाई साहब, दो में से एक घटाओगे, चुप्पे से एक लिखोगे और तुम वन के बाद एक जीरो लगा दो बस। एक सेंटीमीटर में होता है दस मिलीमीटर।
महेश समझ में आ रहा है? महेश, इनका नाम है सिंगोट, प्रिया शुक्ला, सभी को समझ में आ रहा तो सेशन को फटाफट लाइक कर दो मेरे भाइयों। चलो रटना नहीं पड़ेगा, लेकिन अभी इसमें एक एक पेंच है थोड़ा सा। पेंच मतलब जान रहे हो, अब इसमें तो लोचा है, वो बताऊंगा अभी रुकोगे तो। ये ऊपर ऊपर काम करता है, नीचे नहीं काम करता है। नीचे के लिए थोड़ा अलग चीज है। अब ऊपर ऊपर नीचे नीचे का मतलब क्या है? ए रुक रे, सब मिट गया। देखो ऊपर नीचे का मतलब है, ये समझना थोड़ा सा। ये केवल एक दिशा में काम करता है ट्रिक। नीचे से ऊपर जाना हो तब, ऊपर से नीचे आना हो तो नहीं काम करता है, फिर अलग सिस्टम होता है। थोड़ा सा रुकना, एक मिनट रुकना, आधा। ठीक है, चलें आगे। आओ चलो देखो, ये नीचे से ऊपर जाता है। जैसे अगर मैं कहूं कि इसको मिटा दे रहा हूं, समझने वाली बात थी बस। जैसे अगर मैं कहा कि एक किलोमीटर, ए यार मिट काहे को जाता बार बार ये। एक किलोमीटर में कितना मीटर, अब बताओ ये कैसे होगा, समझना समझना। ये भाई साहब किलोमीटर सात नंबर पे आते हैं। कहाँ पे है ये? सात नंबर पे इनका घर है, यहाँ पे इनका टेलीफोन मिलाओ मीटर के पास। हम्म किलोमीटर सात नंबर पर है, मीटर चार नंबर पर है, घटा लो तो गिनती मिली तीन। और तुम एक काम करो, यहाँ एक के बाद लगा दो तीन ठी जीरो, बस खत्म। एक किलोमीटर में एक हजार मीटर। सभी को समझ में आवता है, एकदम बढ़िया होता है ना, पक्का अच्छा वाला। चलो फिर बढ़िया है, सब ठीक ठाक है। रटना नहीं है, मैं बता रहा हूं कि मैं आपको पढ़ाता नहीं हूं, सिखाता हूं, तो सीख जाओ, समझ रहे हो ना? हम्म सीख जाओ। चलो देखो ये हो गया। अब अगर हम यहां पे बात करें एक हेक्टोमीटर, एक हेक्टो में कितना मीटर, कमेंट करके बताओ फटाफट। चलो एक हेक्टो में कितना मीटर बताइए। आलोक कुमार, श्वेता, खदीजा परवीन, जल्दी फटाफट हर कोई जवाब देगा। चलो देर ना करो। एक।
बहुत अच्छा बच्चा, very good very good. H B official UP सतासी, हामू एफ एफ गेमिंग, ये नाम है सब आसमान से आए हैं, ये मंगल ग्रह से अभी जल्दी में लैंड किए। जूही आर्या, कोई दस बता रहा है, कोई सौ बता रहा है, जीरो ही तो लगाना है, कौन तो सात सात जीरो लगा दे रहे हैं। हाँ, जैसे लग रहा बट रहा है फ्री का, लगा दो जितना मन करे। चलो भाई साहब देखो यहाँ पे समझो अच्छे से, ईमानदारी से, बिल्कुल प्यार से। ये हेक्टोमीटर और मीटर दोनों पड़ोसी पड़ोसन है, पड़ोसन पड़ोसन है, तो क्या हाल है इनकी, तुम समझ सकते हो, बगल बगल है तो क्या हाल चाल हो सकती है इन दोनों में। घटाओगे एक आएगा, यानी एक हेक्टोमीटर में दस मीटर होता है, मतलब हेक्टोमीटर बड़ा होता है, मीटर छोटा होता है, उसका दस गुना होता है वो। हम्म प्रिया कुशवाहा समझ में आ रहा है? मतलब आपको कुछ भी रटना नहीं है, इन्हीं सातों बहिनिया को याद कर लो बस। कौन सी? मिलीसेंटी, डेसीमीटर, डेका, हेक्टो, किलोमीटर, ये तीनों में काम करता है, लंबाई वाले में भी और ग्राम किलोग्राम वजन वाले में भी और लिक्विड वाले में भी, लीटर मिलीलीटर वाले में। सिर्फ आपको क्या करना है, यहां मीटर की जगह पर ग्राम हम्म करना है बस, ठीक है। मिलीग्राम, सेंटीग्राम, डेसीग्राम, मीटर की जगह ग्राम कर देना बस। फिर डेकाग्राम, हेक्टोग्राम, किलोग्राम, यानी सेंटर में आपको ये बदलना होगा बस, मीटर को ग्राम और उधर क्या करोगे लीटर, यानी मीटर, ग्राम और लीटर, ये तीन चीज चेंज करना है बस। हर जगह ये काम करेगा और पूरा कन्वर्जन की कहानी इसी के अंदर है और ऐसे सब में होगा। समझ रहे हो कि नहीं? सचिन कुमार बच्चा पढ़ लो पहले, तुम पढ़ लो थोड़ा कहीं से। हाँ ब्लॉक करो इनको भाई, इनको ब्लॉक करो, दोबारा इनका कमेंट ना आए। चलो गूगल पे सर्च कर लो फिर मुझे बताना। एक मिनट यार, ये नीचे से ऊपर चला गया क्या? सॉरी सॉरी सॉरी, रुको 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 रुको, एक मिनट, ये नीचे से ऊपर चला गया, थोड़ा रुकना। मैंने कहा कि ऊपर से नीचे वाला एक अलग हिसाब है ना, ये हेक्टो से मीटर में चले गए हम, ये गड़बड़ कर दिए। अब तक क्या कर रहे थे हम? नहीं नहीं सही तो है यार, ये तो कंफ्यूज कर देता भाई। हाँ इसमें देखिए, कहते हैं ना कुछ ऐसे, मैं मुंह से क्या ही बोलूं, आ जाते हैं। अब कुछ लोग कहेंगे कॉन्फिडेंस नहीं है। देखिए एक्चुअली क्या है, अगर आपको कोई भी राशि नीचे से ऊपर वाली प्राप्त करनी है तो ये तरीका है, सही है। कंफ्यूजन बनाया उसको मैंने ब्लॉक भी कर दिया। और अगर ऊपर से नीचे आना है तो अलग होता है। ऊपर से नीचे कैसे समझो, जैसे अगर आपको ये करना है, अब भाई ट्रिक है ये, कोई कॉन्सेप्ट इसमें थोड़ा है। जैसे अगर कहें कि एक मीटर में कितना डेका मीटर होता है, एक मीटर में कितना डेका मीटर होता है। तो अब आपको नीचे से ऊपर आना है, नीचे से ऊपर नहीं आना है, ऊपर से नीचे आना है, ठीक है। तो ये मीटर से डेका में आएगा, यानी नीचे आ रहा है ना, इसमें चेंज हो जाता है। क्या होता है, इसमें आप वन अपान वन करोगे और जो जीरो लगाओगे वो नीचे लगाओगे, बस। समझ गए ना, बस इतना करना है। समझ में आया ना? हम्म, गूगल पर सर्च कर लेना, बताना फिर। समझ में आया आपको? कोई भी नंबर में अगर ऊपर से नीचे की कोई राशि निकालनी है, यानी जैसे मीटर से हमें डेका में जाना है तो ऐसे, जैसे अगर मैं कहूं कि एक मीटर में कितना किलोमीटर, बताओ एक मीटर में कितना किलोमीटर, बोलो भाई, एक मीटर में कितना किलोमीटर। तो देखो बहुत सिंपल सा है, हमें मीटर से किलोमीटर में आना है, यानी हमें ऊपर से नीचे को आना है, ठीक है, ऊपर से नीचे को आना है। तो हम सबसे पहले यहां वन अपान वन लिख देंगे तुरंत। अब मीटर जो है, सॉरी किलोमीटर सात नंबर पे है, मीटर जो है किस पे है, सीधा सीधा लिखो, मीटर से आना, मीटर चार पर है, किलोमीटर सात पे है, घटाओगे माइनस तीन आएगा। जब ये गिनती माइनस में आएगी तो यहां पर भिन्न के रूप में लिखेंगे, हाँ, वन अपान वन करके लिखे रहेंगे और जितना गिनती आएगी माइनस में उतना जीरो लगा देंगे बस। तो एक मीटर में एक बटा एक हजार किलोमीटर होता है। ये ऊपर से नीचे वाली राशि के लिए है। <coughs> यार मेरा दिमाग इसमें कुछ डिस्टर्ब था क्या? हम्म, ये हेक्टो था कि डेका था? पीछे वाले में कहीं देखिए तरीका मैं सही ही बता रहा हूँ, उसमें कुछ, एक मिनट देखते हैं, रुको थोड़ा सा पीछे वाले में देखते हैं, ये सही है कोई बात नहीं। हाँ इसमें थोड़ा सा कहाँ गया यार वो क्वेश्चन, मिट गया क्या हो? देखिए तरीका समझिए, जो मैंने तरीका था बताया, कहीं अगर भूल चूक से मैंने एक आध जीरो कम लगाया, एक आध ही ज़्यादा लगा दिया, तो उतना तो आप समझ सकते हैं, है ना। कभी कभी हो जाता है कहीं, लेकिन ऐसा हमारी कोशिश है कि नहीं होता अक्सर। अगर दस बताऊंगा तो एक आध दो या आधा कहीं हो गया तो अलग बात है, ठीक है। शायद उसमें मैंने आपको हेक्टो से मीटर में बदलने में एक बटा दस या ऐसा कुछ किया था ना, जो भी ये तरीका समझ लीजिए, दूसरे में समझ लीजिए कैसे है। देखिए आइए आगे बढ़े। अब फिर से अगर हम कहें कि सेंटीमीटर से मीटर में बदलना है, सेंटीमीटर से मीटर में, समझना, तो एक सेंटीमीटर में कितना मीटर, चलो बताओ। देखो बहुत आसान है, सेंटीमीटर से मीटर में आना है। सेंटीमीटर है साथियों दो नंबर पर, मीटर है चार नंबर पर, घटाएंगे तो माइनस में दो आएगा। अगर ये माइनस में आएगा तो इसे एक बटा एक लिखेंगे ऐसे, ठीक है। और चूंकि माइनस में दो आ रहा तो नीचे दो ठी जीरो, यानी एक सेंटीमीटर में एक बटा सौ मीटर। समझ में आया ना? ये तरीका होता है। अब कहीं मैंने मान लीजिए भूल के यहाँ एक जीरो लिखा या तीन जीरो लगा दिया, तो उतना आप समझ सकते हो कि जो यहाँ गिनती आई लिखेंगे वही। सभी को समझ में आ रहा है तो फटाफट सेशन को लाइक करें ईमानदारी के साथ, जल्दी करें, देर ना करें। हम्म, यही तो है ना जिंदगी में, तुम कितना भी अच्छा कर लो, अगर तुमने एक छोटी सी गलती कर दिया ना तो लोग तुम्हें जीने नहीं देंगे। ये हो गया, समझ में आया? चलिए ठीक है, और थोड़ा सा इसमें आगे बढ़ते हैं। चलो भाई, तो अभी हम ऊपर से नीचे वाले में आ रहे हैं। अगर मैं बात करूं कि एक मिलीमीटर में कितना मीटर, एक मिलीमीटर में कितना मीटर, समझना यहाँ पे मिलीमीटर एक नंबर पर है और मीटर चार नंबर पर है, घटाओगे माइनस का तीन आएगा, और चूंकि माइनस में आ रहा है तो आप इसे एक बटा एक लिखोगे, तीन आ रहा है घटाने तीन जीरो नीचे लगाओगे, बस हो गया। एक मिलीमीटर में एक बटा एक हजार मीटर। <coughs> छाप लो भैया। हम्म, समझ में आ रहा है किसी को कोनो दिक्कत परेशानी नहीं ना? तो फटाफट सभी लोग क्लास को लाइक करो भैया, चलो जल्दी फटाफट लाइक करो, चलो बढ़िया है, कोनो दिक्कत नहीं किसी को ना? चलें आगे बढ़े, नो डाउट नो परेशानी, चलो फिर ठीक ठाक है, सब बढ़िया है। चलिए देखिए अब, हम्म, तो लगभग सब हो ही गया है। अच्छा एक बात बताओ, एक किलोमीटर में कितना सेंटीमीटर हो? किलोमीटर में कितना सेंटीमीटर? आपने देखा होगा सड़क वड़क, रोड किसमें नापेंगे? रोड किसमें नापेंगे? सड़क। देखिए अलग अलग चीजों को नापने के लिए इसमें से अलग अलग राशि का प्रयोग किया जाता है। जैसे मान लीजिए हम यहां सूर्य से चंद्रमा के बीच की दूरी नापने की बात नहीं करेंगे, मुझे नहीं पता। धरती से आसमान की दूरी किलोमीटर में नहीं नापते हैं, प्रकाश वर्ष में नापते हैं। दूरी का सबसे बड़ा मात्रक प्रकाश वर्ष होता है, समझ रहे हो? अगर आपका घर आपके शहर से, मान लीजिए गांव में आप रहते हैं, हजार मीटर या सौ मीटर, मीटर नहीं सॉरी किलोमीटर में है, तो उसे मीटर में नहीं नापेंगे, सेंटीमीटर में नहीं नापेंगे। अगर ये पेन नापना है किस में नापेंगे बताओ कमेंट करके। चलो ये पेन किस में नापेंगे? किलोमीटर में नहीं नापेंगे ना इसको कि हमारी पेन दो किलोमीटर की है, किसमें? सेंटीमीटर में, क्योंकि मीटर से भी छोटी है ये। तो जो जैसे सूटेबल होता है उसको वहां प्रयोग करते हैं। हम्म, समझ रहे हो कि नहीं? अगर किसी इंसान की लंबाई नापना है तो किसमें नापते हैं? किलोमीटर में नहीं नापते ना भाई, फलाने की लंबाई जो है पांच किलोमीटर है, नहीं ना, किसमें नापते हैं? मीटर में भी नाप सकते हैं, लेकिन मीटर में इसलिए नहीं नापते हैं क्योंकि लंबाई में छोटी छोटी चीजें इंसान की लंबाई मायने रखती हैं, तो अधिकतर उनको सेंटीमीटर में नापते हैं या फीट में नापते हैं, है ना? समझ रहे हो कि नहीं? आइए इस पे बात करते हैं कि किलोमीटर में कितना सेंटीमीटर। किलोमीटर सात नंबर पर है, सेंटीमीटर दो नंबर पर है, घटाओगे आएगा पांच। यानी नीचे से अगर ऊपर को हमें जाना है सीधा सीधा, तो हम सीधा सीधा वन के बाद में पांच जीरो लगाएंगे। कितना जीरो लगाओगे भैया? पांच जीरो लगाओगे। एक किलोमीटर में कितना? एक लाख सेंटीमीटर। इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार लाख। समझ में आया ना सभी को? कोनो दिक्कत नहीं ना? चलो समझ में आया, कोनो दिक्कत ना किसी को? तो अब हमें लागत आए कि तू सबई सीख गा, तो चला लग जा फिर काम पे, चला फटाफट लग जा छह नंबर क्वेश्चन पे। बताओ दस सेंटीमीटर में कितना मिलीमीटर? बताओ। बड़ा स्मार्ट है सब। एक तो कह रहा है काजल, तो कह रहा है हाँ बे बोल, क्या बोल रहा है? आइए दस सेंटीमीटर में कितना मिलीमीटर? आपको पता है कि सेंटीमीटर मिलीमीटर के जस्ट नीचे होता है, हा? यानी एक सेंटीमीटर में दस एम एल, एम एल नहीं एम एम, मिलीमीटर, यहां मीटर की बात हुई लीटर की नहीं, तो ये उसका उल्टा हो जाएगा। उल्टा का हो जाएगा दादा? एक सेंटीमीटर में दस एम एम, तो भाई साहब दस में सौ हो जाएगा, बी वाला सही है। सिक्स में बी हो जाएगा, बी।
इतना देर में कौन बताता है जी? राखी कुमारी कमेंट आ रहा आपका। हाँ मैंने देखा आपका कमेंट आ रहा था। चलिए सेवन में बताइए, अगर आपको लग रहा है कि सेवन में सी वाला है तो कमेंट में सेवन सी लिखो। अगर आपको लग रहा है दस मीटर है तो सेवन में ए लिखिए। जल्दी करें। प्रतीक्षा तिवारी सिंपल, भाई सिंपल नाम है आपका कि सिंपाल नाम है, क्या कहें? बहुत अच्छा, वेरी गुड। सौ सेंटीमीटर में कितना मीटर? भाई साहब एक मीटर में सौ सेंटीमीटर, तो सौ सेंटीमीटर में एक मीटर। चाहे कनवा इधरिया खींचो तबो थोड़ा असर करेगा, इधरिया घुमा के पकड़ोगे तबो असर करेगा। बात वही हुई। हम्म इधर सब सेटिंग कर रहा है कमेंट में, देखो तुम्हें बताया ना बहुत बार, ये इंटरनेट वाला प्यार बहुत होता है खराब, समझ रहे हो कि नहीं? जिसको तुम बेबी समझ के रिचार्ज कराते हो छह महीना ना, मिलने के बाद तुम बेहोश हो जाओगे। तो इस चक्कर में ना रहो, इंटरनेट वाला प्यार बड़ा खतरनाक होता है। इंटरनेट में सिर्फ पढ़ाई काम की है बस, बाकी सब गड़बड़ होता है। जो तुम्हें दिखता है वैसा होता नहीं है। जो लोग सोशल मीडिया पे वीडियो डाल रहे हैं बढ़िया से एकदम फर्स्ट, मतलब क्या ही बताऊं, आजकल युवाओं में इतना ट्रेंड है, है ना, जो जितना नंगा घूम रहा है उतना ही स्मार्ट है, उतना ब्यूटीफुल है, उतना क्यूट है। तो ये क्या है, ये जो दिखा रहे हैं वो एक्चुअल में वैसे होते नहीं है। वीडियो में एडिटिंग होती है, बहुत सारे फिल्टर होते हैं, वो सब दिखता है तुम्हें, समझ रहे हो? कहते हैं जो दिखता है वही बिकता है। चलो तो बात को समझो बस, अंदर की बात। पांच किलोमीटर में कितना सेंटीमीटर बताइए? आठ में जवाब दीजिए, ए या बी या सी क्या होगा? आठ ए, आठ सी या आठ बी, क्या आएगा भाई? परी को भगाओ यहाँ से, ब्लॉक करो इनको, इनको ब्लॉक करो, यहाँ आई है कुछ जुगाड़ खोजने यहाँ पे। चलें आगे। एक किलोमीटर में एक हजार मीटर होता है, एक किलोमीटर में एक हजार मीटर होता है, तो पांच किलोमीटर में पांच हजार मीटर। ए भैया कहाँ है वो? सी वाला, आठ में सी, कौन सा? आठ में सी। नौ में बताओ क्या होगा? अभी मैं बता चुका हूं कैसे समझते हैं, अब मत पूछना कि काहे को करवा दे रहे हो इसको। आ? देखो कितने महान आत्माएं हैं। ये परी के साथ साथ ये परा को भी ब्लॉक करिए, फटाफट ब्लॉक करिए इनको, दोबारा आने ना पाए, ये दिखाई ना पड़े।
छत्तीस सौ सेंटीमीटर में कितना मीटर बताइए। लड़कों को मैं बार बार सावधान करता हूं, पता है क्या कि लड़का लड़की के चक्कर में बर्बाद हमेशा लड़का ही होता है अधिकतर केस में। कहीं बड़ा सातिर निकल गया तो अलग बात है, नहीं तो लड़का ही बर्बाद होता है। बताऊं मैं कैसे? देखो जो ये कमेंट में देख रहे हो वो तो देख ही रहे हो। अगर तुम लोगों में बहुत अच्छी वाली मोहब्बत हो गई, बढ़िया वाली, दोनों मिलकर समय बर्बाद करोगे, इसमें दोनों दशा में बर्बाद ही होता है। अगर अच्छा बन गया तब भी, धोखा मिल गया तब भी, तब तो दिल टूट जाएगा तो बेवफाई वाला सुनेगा, और अच्छा वाला रहेगा तो टाइम बर्बाद करेगा, दोनों बर्बाद ही होता है। और लड़का ज़्यादा बर्बाद काहे को होता है भाई? सिंपल सी बात है, तुम्हारे लोग का बहुत अच्छा चल रहा है, टाइम खूब अच्छे पास हो रहा है, और ये हमेशा तो ऐसा चलेगा नहीं। दो तीन चार साल बाद क्या होगा, ना तुमको नौकरी मिलेगी ना उसको नौकरी मिलेगी, लेकिन उसके लिए तो कोई पढ़ रहा है, घर वाले खोज के उसकी कर देंगे सरकारी नौकरी वाले के साथ है बियाह, भले उसकी उम्र उसके बाप के बराबर हो, कोई दिक्कत नहीं, बस गवर्नमेंट जॉब होनी चाहिए। अधिकतर भारतीयों की सोच ऐसी है, ठीक है, और कमाने वाला होना चाहिए, और चाहे चपरासी हो तो उसकी तो सेटल हो जाएगी, भले कुछ नहीं दाल रोटी मिलेगी, तुम्हारा क्या होगा? बेरोजगार लड़का और विधवा महिला का दर्द कोई समझ नहीं पाता जनाब, पढ़ लो पढ़ लो पढ़ लो, समझ रहे हो ना? तो बस आगे मैं क्या ही बताऊं, ज्यादा मत बुलाओ। <coughs> समझ रहे हो ना? तो पढ़ लो भैया। चलो छत्तीस सौ सेंटीमीटर में कितना मीटर, पहले ये बताओ कि एक मीटर में कितना सेंटीमीटर, बताइए जल्दी कमेंट करिए फटाफट। <coughs> नौ नंबर में क्या होगा, जल्दी करें। वेरी गुड, बहुत अच्छा। सबसे पहला कोई जवाब दिया है Nishan Singh, amazing boy, Bhupesh Chaturvedi, Kajal, Priya, Anjali, Sonam, Rakhi. देखो भाई सिंपल सी बात है कि एक मीटर में होता है सौ सेंटीमीटर और ये मीटर में जा रहा है। ऐसे देखो एक मीटर में सौ सेंटीमीटर, तो एक सेंटीमीटर में एक बटा सौ मीटर, तो छत्तीस सौ सेंटीमीटर में आप क्या करोगे, छत्तीस सौ को सौ से करोगे भाग, तो ये हो जाएगा बी वाला फाइव नाइन में बी, सौ से भाग करोगे आ जाएगा।
आगे बढ़े, कोनो दिक्कत ना किसी को। दस नंबर बताओ, एक स्टडी बहुत ज्यादा कॉपी पेस्ट ना करो भैया। दस नंबर में आ जाओ। चलो आधा मीटर में कितना सेंटीमीटर हो फलाने लोग बताओ ना। देखो एक्चुअली में एक मीटर में होता है कितना सेंटीमीटर, एक मीटर में कितना सेंटीमीटर बताओ ना। अभी अभी बताया हूं, फट से बताओ। चलो आप ऐसे कमेंट करो, दस में ए या दस में बी। अगर इसमें तुम्हें लगता है ये पचहत्तर है तो लिख दो दस डी, अगर लग रहा है कि पच्चीस है तो लिख दो दस सी, तभी हम कमेंट पढ़ेंगे। अगर लग रहा है कि पचास है तो दस ए, ये तरीका है। बहुत अच्छा, वेरी गुड। टेन नंबर में अगर कोई जवाब दिया है तो उनका नाम है गुड्डी यादव, सोनम दुबे, काजल आर्या, निशान, जूही, इकरा, आदित्य, अंजलि, और भी बहुत लोग बताए हैं, सबका नाम थोड़ा बोलब है, थोड़ा तो भाव खाना चाहिए ना। किसी को हद से ज्यादा भाव दोगे तो तुम्हें रद्दी के भाव बना देगा वो। तो मैं सबका कमेंट पढ़ूंगा तो तुम लोग हमें रद्दी के भाव ही बना दोगे। चलो देखो, एक मीटर में भैया होता है सौ सेंटीमीटर, तो सिंपल सा दिमाग लगाओ वैसे ही, एक बटा दो मीटर बराबर एक बटा दो गुणा सौ, पचास सेंटीमीटर। कितना? पचास, दस में ए। ग्यारह नंबर में जवाब दीजिए, क्वेश्चन नंबर इलेवन। चलिए इलेवन में अगर तुम्हें लगता है ये एक सौ चालीस है तो लिख दो ग्यारह ए, अगर लगता है कि अस्सी है तो लिख दो भाई साहब ग्यारह डी। तो का कुछ और लागत है लिख देना, फिर रोके है। जल्दी करें। इलेवन में सबसे पहले अगर कोई जवाब दिया है तो उनका नाम है आलोक एंड लोकेश, दोनों भाई हैं ये। भूपेश, नीरज, पंकज, चेतन तिवारी, जल्दी करें, जल्दबाजी नहीं। आइए, बहुत अच्छा, ये थोड़ा सा सवाल दिमाग वाला है, खोपड़ी थोड़ा सा हिला के खुजला के ऐसे बताओ। चलो देखो, देखो एक्चुअल में बात ये है गुरु कि आपको ये पता होना चाहिए कि यहाँ रिलेशन किसका किसका, मीटर का सेंटीमीटर में कन्वर्जन हो रहा है, परिवर्तन हो रहा है। तो आप लिखोगे, जानोगे कि एक मीटर में सौ सेंटीमीटर होता है, होता है ना। तो तुम एक काम करोगे, सात बटा पांच मीटर बराबर क्या करोगे, सात बटा पांच को सौ से करोगे गुणा। हाँ ऐसे तो होता है कि नहीं।
पता है ना, अगर एक मीटर में सौ सेंटीमीटर होता है तो दो मीटर में दो सौ सेंटीमीटर कैसे आता है? ऐसे तो आता है ना, दो मीटर बराबर दो गुणे सौ करते हैं तो दो सौ हो जाता है। हाँ, पांच मीटर में पांच सौ सेंटीमीटर कैसे आता है? सही बोल रहा हूं ना, बता देना, नहीं कभी कभी मैं खोपड़ी खनक जाती है। चलो नहीं, ऐसा नहीं यार, ऐसी बात नहीं है, वैसे बोल दिया। चलो तो ये कटेगा बीस आ जाएगा, सात दूना एक सौ चालीस, सात दूना एक सौ चालीस नहीं बीस था वहां पे, मैं दो में गुणा किया, जीरो वैसे मुफ्त में उतार लिया, इसलिए सात दूना बोला, तो एक सौ चालीस आएगा। इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा ए वाला। सही जवाब है ग्यारह ए। कमेंट में आप लोग लिखोगे बिल्कुल इज्जत के साथ ग्यारह ए, है ना, समझ रहे हो कि नहीं? हम्म, इज्जत के साथ मैंने ऐसा बोला, मैंने कहीं देखा था अभी कि एक घर में मेहमान आए तो छोटा बच्चा था, ऐसे कुछ कहानी थी, तो बोले कि उसके पिताजी जाओ बेटा बुला लो अंकल जी को खाना खाने। तो कहे अंकल जी चलो खाना खाओ। कहे नहीं बेटा ऐसे नहीं बोलते, इज्जत के साथ बोलते हैं। बच्चे ने कहा अंकल जी इज्जत के साथ चल के खाना खाइए। हाँ, चुटकुल्ला थोड़ा बनाने की कोशिश किया बट बना नहीं। चलो देखो जाने दो, छोड़ो। ट्वेल्व नंबर में आओ, कितना आएगा? एक किलोमीटर में कितना हेक्टोमीटर भैया बताओ, मुझे भी नहीं पता है। चलो कितना आएगा? एक किलोमीटर में कितना हेक्टोमीटर? देखिए ऐसे गिनिए, मिली सेंटी डेसीमीटर, और आगे क्या रहा, milli centi decimetre, milli centi decimetre, फिर डेका, फिर हेक्टो, फिर किलोमीटर। ये किलोमीटर के जस्ट ऊपर है, किलोमीटर के जस्ट ऊपर है, और किलोमीटर से हमें मीट हेक्टो में बदलना है। देख लो, दिखा देता हूं तुम्हें, देखो ए अब आया, अब आया, अब आया, देखो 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 कहाँ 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 ये है। किलोमीटर और हेक्टोमीटर पड़ोसी पड़ोसी हैं। तो भैया हो, जब पड़ोसी पड़ोसन है तो फिर क्या दिक्कत है? फिर किलोमीटर से अगर हेक्टोमीटर में जाना है तो दस होगा, यानी एक मीटर, ये कहाँ गया यार, ये नहीं था, रुको एक मिनट, ये आया।
अबे ये था ना, तो कितना होगा? दस, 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 दस। बारह नंबर में बी नंबर सही है। इकरा, आकाश, निशांत, सीमा, ये तो पढ़ने नहीं आती है, ये तो सिर्फ अपने उनको देखने आती है, दिखा दो एक बार कहाँ है, क्या कर रहे हैं, समझ रहे हो कि नहीं? वो होती है असली वाली मोहब्बत। मैं ज़्यादा तो नहीं बोलूँगा, लेकिन एक बात बताऊँ, हमारे एक दोस्त हैं, यहीं पास में ही रहते हैं, उनकी गर्लफ्रेंड से उनकी लड़ाई हो जाती है ना, तो मुझको फ़ोन करके कहती है प्लीज़ एक बार दिखा दो मुझे, बस दूर से दिखा दो वीडियो कॉल में वो कर क्या रहे हैं, मैं एक बार देख लूँ बस। और मुझे देख रहे होगे तो गरियाएगी आज पक्का कि तुमने क्लास में ऐसा काहे को बोल दिया, लेकिन मैं किसी का नाम नहीं बोला फिलहाल, यहीं बगल में ही रहते हैं हमारे, समझ रहे हो ना? ये होती है वो वाली मोहब्बत। हम्म, चलो आगे बढ़े। और कुछ तो इतने परम आशिक होते हैं कि रात भर सांसें सुनते सुनते सो जाते हैं, फोन चलता रहता है, जितनी भी तरह की आवाजें आती हैं सब सुनाई पड़ती रहती। अरे देखा हूँ यार, अनुभव किया हूँ, हम भी तो इसी ग्रह पे हैं, धरती पे ही तो हैं। चलो देखो, दस डेका मीटर में कितना मीटर होता है बताइए, कितना होता है डेका मीटर से मीटर? चलो फिर से गिनते हैं, डेका मीटर से मीटर, मिली सेंटी डेसी मीटर, फिर डेका हेक्टो किलोमीटर, नहीं किलो अलग मीटर अलग थोड़ा है, किलोमीटर एक कम रहता है, मिली सेंटी डेसी मीटर, फिर डेका, डेका जस्ट मीटर के नीचे होता है, जस्ट नीचे होता है, और डेका से हमें क्या करना है, मीटर में बदलना है, यानी जस्ट एक स्टेप ऊपर बढ़ना है, मतलब दस होगा, तेरह में भी बी होगा, थर्टीन में भी बी नंबर होगा। समझ में आ रहा है ना? हाँ <coughs> किसी को कोई दिक्कत नहीं ना? चलो, तो मुझे लग रहा है कि यही होगा। देखो अब मीटर जो है और डेका मीटर, इन दोनों में क्या रिलेशन है? कहाँ गए ये? दिखाओ इनको भाई, रिलेशन दिखाओ इनको। ये मिल जा रहे दादा, ये डेका कहाँ गया, मीटर कहाँ गया? ये है मीटर, ये है डेका ना, ये डेका कहाँ है यार? क्या लिखा है? डेक्टा लिखा है, हमें दिख रहा है सही? मिली सेंटी डेसीमीटर डेका हेक्टो, ये सीधा सीधा डेका मीटर आएगा, डेक्टा लिखा है।
देखो आप जाके दिखाई पड़ा, अब तक तो उन लोग को दिखाई नहीं पड़ा था। ये डेकामीटर होता है, डेक्टा नहीं होता है। <clears throat> ठीक है, तो इसके जस्ट नीचे होता है, अगर इसे मीटर में जाएंगे तो कितना होगा, दस। ठीक है, दस। समझ में आया ना, कोई दिक्कत ना किसी को? तो तेरह नंबर क्वेश्चन होएगा भैया, चौदह पंद्रह में आ जाओ। चलो, एक मीटर में कितना हेक्टोमीटर बताइए, फोर्टीन नंबर में जवाब दीजिए, दिख रहा है ना सभी को? मनीषा जी बिल्कुल बताया मैंने। चल भैया फोर्टीन में आ जाओ, फोर्टीन नंबर में आ जाओ, फोर्टीन में आ जाओ, फोर्टीन में। किसी का थोबड़ा लाल हो रहा है, क्या बात है, गर्मी लग रही है क्या ठंडी में? अच्छा वो मेरा जैकेट लाल कलर का है ना, इसलिए देखने वालों का खोपड़ी लाल हो रही होगी। हाँ मैं समझ गया। चलो देखो <clears throat> आगे बढ़े तो मीटर से किस में जाएंगे, हेक्टो में। ठीक है, मिली सेंटी डेसी मीटर, फिर डेका हेक्टो किलोमीटर। अच्छा ये लिख ही देते हैं, जल्दी फटाफट कमेंट करिए, ये होमवर्क है, मैं इसको नहीं बताऊंगा, इसका आंसर मैं नहीं बताऊंगा, इसको भी खुद से कर लोगे। ठीक है, ये हो गया खत्म, कोई को, कोई दिक्कत नहीं ना, सब बता दिया ना मैंने, किसी को कोनो परेशानी तो बता दो मुझे। Milli centi deci metre deca hecto kilometre, तीन तीन छह एक सात। ठीक है, अब देखो मीटर से हेक्टो में जा रहे हैं, यहाँ पे देखो मीटर यहाँ है, हेक्टो यहाँ है, भाई साहब ऊपर से नीचे में जाना है, एक बटा में आएगा ये ना, और दो के अंतराल पे है। हम्म, अगर यहाँ पे काउंटिंग करेंगे एक दो तीन चार पाँच छः, हम्म, दो आएगा, दो का अंतराल रहेगा, एक बटा सौ आएगा। सी वाला सही है, चौदह में सी। समझ में आया ना? एकड़ वगैरह अलग चीज होती है, ठीक है। एकड़ जो है वो जमीन की माप करने का एक पैमाना होता है, एकड़ या हेक्टेयर, हेक्टेयर एकड़ से बड़ा होता है, ठीक है। अभी उसकी बात नहीं कर रहे हैं। गज भी होता है, गज, फुट, ये सभी यूनिट ही हैं, बताएंगे सबके बारे में बताएंगे। अभी मोटी मोटी बातें करते हैं, मतलब कि जो ज्यादा यूज होते हैं, मीटर, सेंटीमीटर, डेसीमीटर सब सुने होंगे, लेकिन ये एकड़, हेक्टेयर, ये थोड़ी अलग तरह की बातें हैं, कम यूज में आती हैं।
भाई साहब मीटर से हेक्टो में जाना है, मीटर यहाँ है, हेक्टो यहाँ है, ये भी नीचे ही जाना है, तो क्या होगा? मीटर से हेक्टोमीटर एक बटा सौ होगा। इसमें कोनो ऑप्शन सही नहीं मुझे लग रहा है। नहीं नहीं नहीं, होगा होगा होगा। देखो एक मीटर में एक बटा सौ हेक्टोमीटर, तो कह रहा दो सौ मीटर में कितना होगा? दो सौ से इसको ऐसे गुणा करोगे, इसमें दो आएगा आंसर, सिर्फ और सिर्फ दो आएगा। तो पंद्रह में भी बी आएगा। इस समय आप पढ़ रहे हैं कन्वर्जन ऑफ यूनिट, यानी राशि का परिवर्तन, है ना, मात्रकों का परिवर्तन या राशि परिवर्तन, <clears throat> कुछ भी आप कह सकते हो। बहुत ही बेसिक से मैंने शुरू किया है, एकदम शून्य से, एकदम जीरो से। तो चलिए जनाब, पहले सवाल का जवाब दीजिए। अगर इसमें आपको लगता है कि ये पंद्रह सौ सही है तो आप कमेंट में लिखेंगे वन बी। पहले हम पांच क्वेश्चन करेंगे, फिर हम आपको इसका कंसेप्ट सिखाएंगे। कल हमने आपको मीटर वाला बता दिया था, यानी लंबाई वाला बता दिया था। आज हम वेट वाला बताएंगे, यानी भार वाला। आपको लगता है कि ये पंद्रह सौ सही, कमेंट मुझे सबका दिख रहा है, थोड़ा तसल्ली रखेंगे दस मिनट तो मैं सबका नाम भी बोलूंगा, ठीक है। जो आंसर देगा उसका नाम तो तुरंत बोला जाएगा। बढ़िया, चलिए वेरी गुड, बहुत अच्छा। इसका सही आंसर है एक हजार ग्राम। मैं आपको ऐसा जुगाड़ भी बताऊंगा आज कि आप रटेंगे नहीं, याद नहीं करेंगे, ये आपको खुद ब खुद याद हो जाएगा। कैसे बताता हूं। तो साथ ही मेरे पहले सवाल का जो सही जवाब है वो है वन ए। इसमें सबसे पहले जो सही जवाब दिया था अगर कोई, उनका नाम है भूपेश चतुर्वेदी, अजय सिंह, आदित्य, काजल सिंह। सेकंड नंबर का जवाब दीजिए फटाफट, जल्दी करें, जल्दबाजी नहीं। बताइए डेढ़ केजी में कितने ग्राम होते हैं? अगर आपने दुकान से जा करके कहा कि मुझे डेढ़ केजी चीनी चाहिए, हम्म, तो दुकानदार अगर आपको ग्राम में दिखाता है वजन तो कितने ग्राम तोल के देगा भाई? आप कहोगे ग्राम में काहे को दिखाता है? बहुत सारी इलेक्ट्रॉनिक चीजें आती हैं, इलेक्ट्रॉनिक वेट वगैरह, हो सकता है तुम्हें ग्राम में ही दिख रहा हो। कितने ग्राम बताओ? बहुत सारी चीजों में पैकेटों पे ग्राम में ही वजन लिखा जाता है, भले एक किलो का है। अधिकतर चीजों में वन केजी का कोई भी आप पैकेट लेते हो वन केजी नहीं रहता है। नौ सौ बारह के जी, नौ सौ अस्सी के जी, सॉरी ग्राम, नौ सौ बारह ग्राम, नौ सौ अस्सी ग्राम वगैरह वगैरह, कुछ ग्राम कम रहता है। हम्म, आगे बढ़े, चलो तो कितना हो जाएगा? इसका सही जवाब है पंद्रह सौ। देखो मैं तुम्हें एक चीज बताऊं, मैंने ऐसा बोला क्यों? अधिकतर हर चीजों में ऐसा होता है भाई साहब। ऐसे मेरे पास पैकेट है, तुम्हें दिखाता हूं, एक पैकेट अभी हाल ही में मेरे पास है।
शायद तुम्हें दिखे या ना दिखे, मेरी कोशिश होगी कि मैं दिखाऊंगा। ये मेरे पास एक पैकेट है, देखो ये इसे बोलते हैं ओट्स। मैं इसका कोई प्रचार नहीं कर रहा हूं, मैं तुम्हें सिर्फ दिखा रहा हूं। इसमें देखो वन के जी का इसको बोलते हैं, बट इसमें 900 ग्राम है। हो सकता है क्लियर हो रहा हो, नहीं हो रहा होगा, वैसे उम्मीद है कि हो रहा होगा। हो रहा है 900 ग्राम, ये जबकि वन के जी की पैकेट है, वन के जी इसको बोला जाता है, समझ रहे हो? देखो मैंने जो दिखाया सभी को दिख रहा था क्या? हम्म, तो ये चीज आपको इसलिए जानना भी जरूरी है कि वन के जी का भी कोई चीज अगर आप लेते हो तो वो वन के जी नहीं रहता है, अधिकतर चीजों में कम रहता है। उसमें क्या रहता है, बेईमानी हर जगह है और कंपनियां सब फायदा चाहती हैं। तीसरे का जवाब बताओ, चलो तीसरे का जवाब दीजिए। दिखा था ना कि नहीं पैकेट में दिखा था ना? चलिए थर्ड में, थर्ड ए, थर्ड बी या थर्ड सी, क्या कह रहे हो भाई, जल्दी करो। चलिए आगे बढ़े। <clears throat> दिखा था, मैं तो उसी देखने के चक्कर में आगे पीछे हो गया, कोई बात नहीं। चलो इसका आंसर होगा अड़तीस सौ ग्राम। कितना होगा? अड़तीस सौ ग्राम। चलो अपने घर में देख लेना, कोई सामान उठा के पैकेट वाला, उसमें ग्राम ही लिखा होता है। ये आंसर कैसे आ रहा है नहीं समझ में आ रहा होगा, अभी बताऊंगा, कॉन्सेप्ट बताऊंगा अभी। क्लास को लाइक शेयर कर रहे, मैसेज है। चलिए फोर नंबर में जवाब दीजिए। प्रांजल ठाकुर, गीता, आलोक, ममता, प्रियांशु, गिरीश, काजल, ब्यूटी ब्लॉग, बबीता राठौर, सभी का कमेंट आ रहा है, मुझ तक दिख रहा है। चलो भाई ये बहुत अच्छा सवाल है। एक्चुअली जब तक आपको कॉन्सेप्ट नहीं पता होगा ये आप कर ही नहीं पाओगे। सात बटा सौ के जी में कितने ग्राम होंगे? देखो एक्चुअली में मैं छोटी सी बात आपको बताऊंगा पहले। वन के जी में वन थाउजेंड ग्राम होता है। कैसे होता है, क्यों होता है, मैं सब दिखाऊंगा अभी, थोड़ा फताफली रखें, सब्र रखें। तो साथ ही मेरे जो सात बटा सौ के जी है, इसको तुम बाद में लिखोगे। देखो दो के जी में क्या होगा, दो गुणा एक हजार, दिख रहा है, बराबर होगा दो हजार ग्राम, ठीक है। वैसे सात बटा सौ के जी में क्या होगा पता है तुम्हें? जैसे उधर गुणा हुआ था दो से, वैसे इसमें एक हजार से गुणा होगा। दो जीरो फिर दो जीरो निपट जाएगा, हो जाएगा सत्तर ग्राम।
फोर में सही जवाब अगर कोई दिया है, सबसे पहले तो भूपेश ने बताया है सही तरीके से, आदित्य गौड़ और गीता वर्मा, <clears throat> आलोक शाहबाज, ममता प्रियांशु, बहुत अच्छा, वेरी गुड। अगनू साहू, भैया दो जीरो कटा है, सत्तर होगा, सात सौ नहीं होगा, सत्तर, तो बी वाला सही है। पांच नंबर बता लोगे? चलो मैं कंसेप्ट पे बात कर लेता हूं, फिर क्वेश्चन करते हैं, नहीं तो आप कहोगे ये मजा नहीं आ रही ना। पहले कंसेप्ट देख लीजिए। <clears throat> साथ ही मेरे कल मैंने आपको लेंथ वाला मेजरमेंट बताया था, कन्वर्जन ऑफ यूनिट, आप पढ़ रहे हैं राशि परिवर्तन, कन्वर्जन ऑफ लेंथ, कल मैंने आपको ये बताया था। तो इसमें ये चीज होती है मेन, इसको लिख लीजिए, ये सब में आती है, मिली सेंटी डेसी। आज हम कन्वर्जन ऑफ वेट कर रहे हैं तो मीटर नहीं लिखेंगे नीचे, milli centi deci gram deca hecto kilo, ठीक है। यहां पे हर जगह आप ग्राम लगाओगे, मैं इसको कलर चेंज कर दे रहा हूं फिलहाल के लिए, ग्राम, यहां पे ग्राम, यहां पे ग्राम, यहां पे ग्राम नहीं लगाओगे, बगल में ग्राम के बगल ग्राम नहीं, नो, यहां पर भी आप ग्राम लगाओगे, ये ग्राम, समझते चलना बस, याद नहीं करना पड़ेगा यार, अभी दौड़ के याद हो जाएगा, भूलेगा नहीं तुम्हें, बिल्कुल वैसे नहीं भूलेगा जैसे वो नहीं भूल रही तुम्हारी जिंदगी से। आप देखो कैसे, पहले इनकी काउंटिंग कर लो, वन, सात राशियां हैं ये, हम्म, सात मूल राशियां जानते हो, कक्षा नौ में पढ़े थे, लंबाई, द्रव्यमान, समय, ताप, ज्योति, तीव्रता, विद्युत धारा तथा पदार्थ की मात्रा। मैं क्या बोल गया, नहीं समझ पाए, चलो जाने दो उसको, देखो इधर, तो ये सात है। अब देखिए अगर हमें केजी से ग्राम में जाना है, समझना, अगर हम कहूं कि भाई साहब वन केजी में कितने ग्राम होगा, तो आपको एक काम करना है, देखना है कि ग्राम और किलोग्राम में क्या रिलेशन है। इनके सामने सात नंबर है, इनके सामने चार नंबर है। तुम एक काम करो, सात को पकड़ो और चार से दो घटाए, मतलब इनको घटाए दो, आएगा तीन। यहां पर एक लिखना है और तीन जीरो लगा दो, बस हो गया। जितना गिनती आएगी उतना शून्य लगाओगे बस। ये कंसेप्ट याद रखना, ये तब लागू होगा जब आप नीचे से ऊपर वाली राशि में चेंज करोगे, ये तीर ऊपर को रहेगी, नीचे को नहीं। ऐसे सब में होगा, किसी में देख लो तुम। चलो आसान आसान पहले बताऊंगा।
सही जा रहा ना ये? हम्म एमजी मिलीग्राम। चल भैया एक ग्राम में कितना मिलीग्राम बताओ। चलो मिलीग्राम एमजी आपने देखा होगा, सोना चांदी वगैरह एमजी में तौलते हैं, है ना? जो बहुत ही कीमती धातुएं होती हैं, महंगी होती हैं, वो उनको मिलीग्राम में तौला जाता है, किलो में नहीं होता है। कोई सोने वोने की चीज किलो में नहीं खरीदता है कि मुझे एक किलो का अंगूठी चाहिए ना। तो एमजी, एमजी के नीचे भी मात्रक होते हैं, उनके बारे में बात हम नहीं करेंगे फिलहाल अभी। चलो अब ग्राम की बात हो रही है, जा रहा है किसमें, मिलीग्राम में, इसमें। अब देखो इनका नंबर चार है, इनका नंबर एक है, तो भाई साहब चार में से आप एक घटाओगे आएगा तीन। आप लिखोगे एक के आगे तीन जीरो, एक ग्राम में एक हजार मिलीग्राम, कितना? एक ग्राम में एक हजार मिलीग्राम। अजय सिंह समझ में आ रहा है? रेसू रायल, प्रियांशु आलोक, मीरा गुप्ता, भाई सभी लोग क्लास को लाइक करो फटाफट, ऐसे मजा नहीं आ रही। ये बैच आप ही लोग की आदत की वजह से सप्ताह में दो दिन हो गई है, ठीक है। आपकी बार भरे चल गई, शनिवार रविवार को भी मिला के चार दिन हो गया, बाकी ये बैच सिर्फ दो दिन हो गई है क्योंकि आप लोग लाइक शेयर नहीं करते हो। बीच में जिज्ञासा बैच इसीलिए घुस गई और वो चार दिन चलेगी, ये दो दिन चलेगी, क्योंकि आप लोग इस बैच को शेयर नहीं करते हो। फिर ये मत कहना मुझसे कि काहे को धीमा चल रही है, तेज काहे को नहीं चल रही है। चलो भैया, तो समझ में आ रहा है कुछ? तो इस तरीके से आप कर लोगे? हम्म अच्छा, एक ग्राम में कितना सेंटीग्राम बताइए, एक ग्राम में कितना सेंटीग्राम, जल्दी बताओ फटाफट। चलो जल्दी करो भाई, गो फास्ट। आइए, एक ग्राम, ग्राम चार नंबर पर है, सेंटीग्राम दो नंबर पर है, तो चार में से सबसे पहले दो घटाएंगे आएगा दो। आप यहां एक लिखोगे, एक के बाद दो जीरो लगाओगे, यही तरीका है। गूगल पे सर्च कर लेना, कहीं कुछ कंफ्यूजन होगा तो मुझे बता देना। इसमें सबसे पहला अगर कोई जवाब दिया है, उनका नाम है गरिमा त्रिवेदी, काजल सिंह, दिव्यांश अग्निहोत्री, राजापुर गेमिंग। भैया सिर्फ इंसान का नाम बोलूंगा मैं, जानवर का नाम, भगवान का नाम या कोई पेड़ पहाड़ नदियां का नाम रख दोगे तो मैं नहीं बोलने वाला, क्योंकि वो पढ़ने लायक नहीं है। मुझे लगता है वो बहुत नॉलेज वाले पहले से ऑलरेडी हैं।
एक एच जी क्या होगा? हेक्टोग्राम। हाँ हेक्टोग्राम में चच्चा कितना ग्राम होगा हो? चलो बताओ। देखो बहुत आसान है, मैं बताता हूँ। एक जो हेक्टोग्राम है उसमें कितना ग्राम, चलो पकड़ो। हेक्टोग्राम पे छह नंबर है, ग्राम में चार नंबर है, तो छह में से चार घटाओगे आएगा दो, कितना आएगा? दो आएगा। तो आप यहां पर क्या करोगे, वन के बाद दो जीरो बढ़ाओगे। एक हेक्टोग्राम में सौ ग्राम, समझ में आया ना? तो एक केजी में एक हजार ग्राम, एक हेक्टोग्राम में सौ ग्राम। हम्म अच्छा, एक किलो में कितना हेक्टोग्राम हो? मिटाऊं इसको कहाँ? छोटा कर दे रहा हूं तुमको, दिखाई ना पड़ेगा, इतना छोटा कर दूंगा। लो दिखाता है कहाँ? अगर बहनों दिखाता है बड़ा तेज आ। ये बताओ कि एक केजी में कितना हेक्टोग्राम, जल्दी करें। वन केजी में कितना हेक्टोग्राम? ये हेक्टो तो सुना नहीं होगा ना? नहीं, अभी इसके आगे एकड़, हेक्टेयर, गज, हा? और कैसे है छप्पन गज का दामन, ऐसा कोई सॉन्ग भी है ना? तो अभी वर्ग, गज, फीट ये सब भी पढ़ोगे आगे कन्वर्जन में, लेकिन ये हो जाएंगी एप्लीकेशन वाली क्लास, क्योंकि सब यहीं पढ़ा देंगे तो फिर वहां वाले क्या करेंगे। हम्म कुछ लोग बहुत हंस रहे हैं, लग रहा है मंजन वंजन करके आए मुंह धुल के। बहुत अच्छा, चलो वेरी गुड भाई साहब। जो केजी है सात नंबर पे है, हेक्टोग्राम छह नंबर पर है। सात में से छह घटाओगे एक आएगा। आप एक के बाद एक जीरो लगाओगे, वन केजी में दस हेक्टोग्राम, कितना? दस हेक्टोग्राम। तो सब एक समझ में आएगा ना एकदम पक्का अच्छे से ना? ठीक है, अब थोड़ा बहुत कंफ्यूजन में रहा हम जानते ही। अच्छा, इसी का जस्ट उल्टा आप चलेंगे, जस्ट उल्टा। ये बताओ कि एक केजी में कितना ग्राम? सब ही पता होगा भैया, एक हजार ग्राम ना। तो ये बताओ फिर एक ग्राम में कितना केजी? याद रखना जस्ट इसी का ऐसे नीचे आ जाएगा ये बस। अगर एक केजी में एक हजार ग्राम तो एक ग्राम में एक बटा एक हजार केजी। ठीक, समझ गया ना? चलो ये समझने वाली चीज है, अक्सर इनका मुकाबला हो जाता है।
वन ग्राम में कितना मिलीग्राम? एमजी। तो भाई साहब एक हजार ना, देखो चार नंबर पे ही है, एक नंबर पे है, तो यह याद रखना फिर कि एक एमजी जो है वो एक बटा एक हजार ग्राम के बराबर है, याद रखना इसको। हम्म, अगर हम एक बार सांस ले लें बीच में रुक के ना, सब लगे थे चिल्लाने, अरे आवाज नहीं आ रही है, बोल काहे को नहीं रहा है। हम्म, और अपना लाइक वाइक नहीं कर रहा ना, बोल रहे हो एक को लोग, तो मैं काहे को बोलूं। जब हम बोला करें ना तो जहां भी बैठ के पढ़ रहे हो तेज से बोला करो, आंसर दिया करो, जिससे अगल बगल वाले आपके जाने कि आप पढ़ रहे हो। और मैं आपका नाम भी बोल दूंगा बीच में, तो उनको लगेगा कि नहीं नहीं सही पढ़ रहा है। ठीक है, तो और बताऊं एक, चलो इनको मिटा दे रहा हूं, स्क्रीनशॉट ले लो बहुत जल्दी दो सेकंड में। कौन कौन तेज से बोलेगा? इतना तेज मत बोलना, नहीं कोई सो रहा बगल में चप्पल भी पड़ जाए। हाँ, रात बिरात का टाइम पढ़ाते हैं हम, अब कुछ निशाचर प्राणी होते हैं और रात में पढ़ते नहीं, सो जाते हैं, उनकी बात मैं नहीं कर रहा हूं। चलो आगे बढ़े। तो अब मुझे ये बताओ कि एक ग्राम में तो हो ही ग्राम भैया, एक ग्राम में कितना हेक्टोग्राम, एच जी मान लो, चलो एक ग्राम में कितना हेक्टोग्राम बताइए। आइए देखिए, एक ग्राम, इसका थोड़ा सा कंसेप्ट अलग है। अगर ये ग्राम ऊपर है, हेक्टोग्राम नीचे है, हमें ऊपर से नीचे आना है, तो ऐसी कंडीशन में साथी मेरे यहाँ पे आप वन अपान वन लिखते हो। ठीक है, ग्राम से हेक्टो में जा रहा है, ऊपर से नीचे को एरो आ रहा है, तो हेक्टो छह नंबर पे है, ग्राम चार नंबर पे है, तो चार में से छह घटाओगे माइनस में दो आएगा। माइनस में जब आता है तो ये जो जीरो दूठी बढ़ेगा वो नीचे बढ़ता है ऐसे हर में। ठीक है, तो एक ग्राम में एक बटा सौ हेक्टोग्राम, अगर किलोग्राम बोलेंगे तो एक बटा एक हजार के जी। बढ़िया, आगे बढ़े। चल भाई छह नंबर पे आ जाओ फटाफट, फिर देर ना करो। कहाँ तक भाई यार होएगा, छह नंबर पे आ जाओ। आप बता लोगे फिर प्यार से, चलो ईमानदारी के साथ बताओ फिर ममता रानी जी कितना आएगा। योगेश कुमार चचा तुम भी बता दो।
बबीता, मीरा, कुछ लोग कमेंट करते हैं, कुछ लोग देखते हैं कि के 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 नाम बोलता है, हम वो देख ली थोड़ा सा तो है, बाकी पढ़े लिखे के के भला बा है ना, ऐसी बात नहीं है। चलो देखो, पहले ये बताओ कि एक ग्राम में कितना केजी हो? अभी जस्ट बताया हूं तुमको, इतना होता है ना, सबको पता है, ठीक है। तो भाई साहब एक आंसर का हुए, दो सौ का गुणा करबा एक बटा एक हजार पे, है ना, तो दो सौ ग्राम बराबर हो जाए दो सौ गुणा एक बटा एक हजार, दो जीरो पे दो जीरो निपट जाएगा, दो पंचे दस, एक बटा पाँच, जीरो पॉइंट टू आंसर होगा। तो you can say six C answer है, सिक्स सी सही है। Bhupesh, Kusum Sonkar, Sagar Yadav, Sonam Dubey, Priyanshu, amazing boy, इसे बहुत प्यार से देखो, एकदम दिल से, एक एक अक्षर पकड़ पकड़ के पढ़ो क्या लिखा है, स्क्रीनशॉट लेके रख लो भैया। अब ये मत पूछना कि इसका अगला पार्ट वह काहे को नहीं मिल रहा यूट्यूब पे। कुछ लोग तो एकदम अकल के अं-, अंधे और आंख के बहिरे होते हैं, वो सब कुछ देखेंगे फिर कहेंगे एक और पार्ट वह काहे नहीं मिलता है। हाँ, तुम नहीं देखते हो तो हम क्या करें, ये नहीं मिलेगा लाइव के बाद। सात नंबर में जवाब दीजिए, जल्दी करें, सात नंबर में जवाब दीजिए। बहुत अच्छा, वेरी गुड। चलो भाई आगे बढ़े। सेवन में क्या होगा? 500 ग्राम में कितना केजी? चलिए जल्दी जवाब दीजिए। Seven A, seven B, seven C क्या होगा? सबसे पहले अगर इसमें कोई जवाब दिया है, देखो एक बार करोगे कमेंट, कुछ लोगों को लगता है हम ऐसे लिख देंगे ए ए ए, ए तो हमारे कमेंट जरूर पढ़ेंगे, उनका कमेंट ऑटोमेटिक ब्लॉक हो जाता है, हम तक दिखता नहीं है। बहुत अच्छा भाई साहब, ग्राम में बदलना है, ग्राम में है केजी में बदलना है, तो एक बटा एक हजार से करबा सबाई गुड़ा, दो जीरो दो जीरो निपट जाएगा, एक का बचेगा यार।
दो ये जीरो कटेगा यहाँ, ज्यादा गड़बड़ ना करो ना, दो जीरो कटेगा, दो ये इतना बचेगा, एक बटा दो, जीरो पॉइंट पाँच के जी आए हो भैया, सात में ए सही है, सात ए। किसी को कोई डाउट नहीं? नीतीश सोनी आ रहा समझ में? आठवां नंबर में आ जाओ चचा फिर चलो। हम्म जल्दी करें, जल्दबाजी नहीं, बहुत जल्दी करें। चलिए, एक लोग का ना लब हो रहा है एक लोग से, पता है, एक कमेंट में लब हो रहा है बस उनको। अब उनको मैंने ना अठारह सौ सेकंड के लिए ब्लॉक कर दिया है। चलो एक सवाल बन गया। अभी एक थोड़ा सा रंगीन मिजाज टाइप का लड़का आया था पढ़ने के लिए, उसने किसी को लव you बोल दिया और मैंने उसको ब्लॉक कर दिया अठारह सौ सेकंड के लिए। तो बताओ कितने मिनट के लिए ब्लॉक किया? जवाब दीजिए, अभी वो समझ गए जिनको मैंने किया। कितना मिनट के लिए ब्लॉक किया है? जल्दी करिए। अभी कन्वर्जन ऑफ यूनिट में टाइम का कन्वर्जन भी पढ़ेंगे। आरती सिंह जी बिल्कुल ठीक है। बता भाई ये क्वेश्चन बन गया, अब वो भी बता दे जिसको ब्लॉक किया है। अच्छा एक दिन मुझसे एक बच्चा पूछ रहा था, क्या पता है कि सब लोग कहते हैं माँ बाप ने सिखाया, टीचर ने सिखाया है कि हर किसी से प्यार करो, प्यार से रहो, लेकिन जब मैं हर किसी से प्यार करता हूं तो मेरी वाली मुझको बहुत मारती है, इसका क्या बात है? कहते तुम हर जगह लगे रहते हो, तो फिर ये हर किसी से प्यार करने वाली उम्र कब होती भाई? अब आप लोग आंसर बताओ, इसका आंसर क्या होगा फिर? हम्म पांच एम जी में कितना ग्राम होगा? चलो देखो समझो भाई साहब, एम जी और ग्राम, पहले बात तो ये बताओ कि एक ग्राम में कितना एम जी होगा? एक ग्राम में कितना एम जी होगा? हम्म ठीक है, अठारह सौ सेकंड में छह से भाग करोगे तो छह त्रिक अठारह। हम्म उसका आंसर बता देता हूं, तीस मिनट के लिए ब्लॉक किया गया था ना, आधे घंटे के लिए। मिली सेंटी डेसी ग्राम एक हजार एम जी होता है, एक ग्राम में एक हजार एम जी, तो क्या होगा एक ग्राम तो जान लिए एक एम जी एक बटा एक हजार ग्राम, तो ये चूंकि एम जी में है इसको ग्राम में चेंज करना है, तो क्या करेंगे एक बटा एक हजार से गुणा करेंगे, ए भाई साहब, इनको ऐसे तुम सीधा सीधा जीरो बदल लो ना यार, जीरो पॉइंट जीरो जीरो पाँच आएगा। हाँ सही है, इसमें कोई ऑप्शन सही नहीं है ना। हम्म क्यों सही है कि गलत है यार? रुको एक बार फिर से देखो। चलो आ, एक तरीका तो ये हो गया, अगर इसे आपने 200 कर लिया तो आप दशमलव में भाग करोगे तब भी वही जाएगा, सीधा सीधा लिखो, काहे को काटो पीटोगे, हटाओ। सही है जीरो पॉइंट जीरो जीरो पाँच, इसमें कोई भी सही नहीं है। आठ नंबर में डी वाला सही है, कुछ लोग बी बता रहे हैं, बी कैसे होगा यार? हम्म देखो ये सीरीज सबको पता है, अभी जो मैंने बनाया था, मिली सेंटी डेसी और ग्राम, ये पता है ना? अगर इनकी काउंटिंग करो तो एक दो तीन चार नंबर पे है, चार में से एक घटाओगे तीन, यानी एक ग्राम में एक हजार एम जी होता है, तो एक एम जी में क्या होगा, एक बटा एक हजार, ठीक है, पाँच से भाग दे लिया, बढ़िया, चलो आगे बढ़ो, हो गया। नौ नंबर में आगे बढ़े। देखो ये सिर्फ उन्हीं के लिए है जो रेगुलर क्लास में आते हैं, जो ऐसे कभी-कभी भूल भटक के आ गए हैं उनके पल्ले नहीं पड़ेगा। रेगुलरिटी बहुत ज़रूरी है। हम्म रेगुलरिटी बहुत ज़रूरी है। math नहीं आती है हम गारंटी लेते सिखाने की, लेकिन अगर आपका एक ही दिन जोश आता है और अगले दिन ठंडा हो जाता है कि हम नहीं पढ़ेंगे अब ख़त्म, तब नहीं हो सकता है। चलो बताओ कि तीन हज़ार ग्राम में केजी कितना केजी हो? तीस केजी, तीन केजी, तीन सौ केजी, जीरो पॉइंट तीन केजी। बताओ जवाब दीजिए नाइन नंबर में। आठ में आठ है राइट। हाँ हाँ, इसमें ऑप्शन राइट हो सकता है यार, जो लिखा गया उसके अकॉर्डिंग इसमें ऑप्शन था। तो एक मिनट रुको, जो मैंने आंसर निकाला था यहाँ ये भी गलत नहीं था फिलहाल, लेकिन ऑप्शन भी सही था इसमें।
ऑप्शन भी इसमें सही था ए वाला। एक्चुअली जब इसको पाँच बटा एक हजार आप करोगे तो इसको डिवाइड करो ना, एक बटा दो सौ आएगा। तो ऑप्शन के अकॉर्डिंग इसमें ए वाला सही था जैसे दिया था, मैंने आंसर अलग तरीके से लिख दिया तो वो मैच नहीं किया। बहुत अच्छा, नाइन नंबर में कोई जवाब दिया है तो उनका नाम है समृद्धि कश्यप, जूही आरू, भूपेश, अंजलि, नीतीश, दिलखुश। भाई साहब देखो, सबको पता है कि एक ग्राम में होता है एक हजार ग्राम केजी। जानते हो तो एक बार हाँ बोल दो इसको फटाफट, जानते हो? तो तीन हजार ग्राम में हो जाएगा तीन हजार गुणे एक बटा एक हजार। ए भाई एक ग्राम में एक हजार केजी कहाँ खोपड़िया कहाँ जा रही है दादा, रुक जाए एक मिनट, देखने वाले तो पागल हो जाएंगे आज। इसीलिए कहते हैं अधूरा ज्ञान बड़ा खतरनाक होता है, पूरा देखा करो। जो लोग इतने देख के चले जाते हैं वो तो गाते जाके एक किलो में एक ग्राम, एक ग्राम में एक किलो, है ना। तो एक ग्राम में एक बटा एक हजार के जी होता है। देखो सब लोग बोल भी दिए हाँ, मतलब मैंने गलत लिख दिया तो गलत भी बोल दिया हाँ। ये तो वही चल रहा है, चिड़िया उड़, बिल्ली उड़, भैंस उड़, गाय उड़, जानवर उड़, सब उड़ा दे रहे हैं। हम्म, चल भैया जाने दो, उड़ाने दो। तो इनको जब डिवाइड करोगे तीन जीरो से तीन जीरो तो आएगा तीन के जी। तो इसका आंसर होगा तीन के जी।